जय हिंद दोस्तों, मैं हूं राहुल परमार। हम अभी तक जो डिस्कस कर रहे थे वो जियोमॉर्फोलॉजी का पार्ट था। जियोमॉर्फोलॉजी जो कि इंट्रोडक्शन के दिन मैंने आपको बताया था कि Geography का सबसे पहला पार्ट होता है जिसमें हम अर्थ के साइंस की स्टडी करते हैं, अर्थ के इंटीरियर की स्टडी करते हैं। जियोमॉर्फोलॉजी के अंदर हमने कई सारी चीजें देखी पुराने लेक्चर के साथ, जिसमें अर्थक्वेक, सुनामी और वोल्केनिज्म मैंने बताया था। हमारी जियोमॉर्फोलॉजी वहां पर कंप्लीट हो जाती है। जियोमॉर्फोलॉजी कंप्लीट करने के साथ साथ और कई सारे क्वेश्चंस जो हमारी exam के अंदर आए थे और जिन क्वेश्चंस के आने की प्रोबेबिलिटी है, उन क्वेश्चन को सोल्व करने के साथ हम अगले हमारे टॉपिक पर आते हैं जिसका नाम है climatology. बट climatology स्टार्ट करने से पहले Geography या फिर जियोमॉर्फोलॉजी का एक छोटा सा इंट्रोडक्शन लेते हैं, एक छोटा सा रिवीजन करते हैं कि हमने क्या पढ़ा। हमने सबसे पहले देखा था यूनिवर्स क्या होता है। Universe which is the totality of everything, जिसके अंदर फिजिकल मैटर, एनर्जी और टाइम आता है। उसी यूनिवर्स के अंदर गैलेक्सी होती है, गैलेक्सी के अंदर कई सारे स्टार्स होते हैं जिनमें से एक स्टार था सन, और उस स्टार के अराउंड आठ प्लानेट थे। तो प्लानेट्स की बात की, फिर हमने बात की थी अर्थ के इंटीरियर के बारे में और अर्थ के ओरिजिन के बारे में। तो अर्थ के ओरिजिन के बारे में हमने कुछ हाइपोथेसिस देखी थी। सबसे पहली हाइपोथेसिस दी थी इमैनुअल कांट ने, जिसे गेसियस हाइपोथेसिस कहा गया था। उसके बाद सेकंड हाइपोथेसिस दी थी नेबुलर हाइपोथेसिस लेप्लेस ने, जो कि इमैनुअल कांट के एक स्टूडेंट थे। फिर चेम्बरलिन ने एक हाइपोथेसिस दी थी जिसका प्लैनेटेसिमल हाइपोथेसिस कहा जाता है। प्लैनेटेसिमल हाइपोथेसिस चेम्बरलिन और मोल्टन ने दी थी। चेम्बरलिन और मोल्टन की दी हुई हाइपोथेसिस के बाद हमने एक मोस्ट एक्सेप्टेबल थ्योरी पढ़ी थी जिसे बिग बैंग थ्योरी कहा जाता है। बिग बैंग थ्योरी जिसे जॉर्ज लेमेत्रे ने दी थी और एडविन हबल ने उसका एविडेंस दिया था कि क्यों गैलेक्सी शिफ्ट हो रही है, जो रेड रेड शिफ्ट के बारे में, टाइनी बॉल के बारे में हमने यहां देखा था। फिर हमने इंटीरियर की बात की थी, अर्थ के इंटीरियर में क्या-क्या है। तो अलग-अलग बेसिस पर हमने अर्थ के इंटीरियर को जाना था, on the basis of chemical, on the basis of density. हमने अर्थ के इंटीरियर के बारे में जाना था कि अर्थ के इंटीरियर में क्या-क्या होता है। हमने silicon, magnesium, silicon, aluminium, nickel and ferrous की बात की थी। वहीं हमने क्रस्ट, मेंटल और कोर की बात की थी, डेंसिटी देखी थी और डिसकंटिन्यूटीज देखी थी, कौन-कौन सी डिसकंटिन्यूटीज होती जो कि अर्थ के इंटीरियर में होती है। अर्थ के इंटीरियर को जानने के बाद हमने देखे थे कि ये सात महाद्वीप अर्थ पर कैसे बने। जो सेवन कॉन्टिनेंट्स है उन सेवन कॉन्टिनेंट्स के बनने के बारे में अल्फ्रेड वेगनर ने जो थ्योरी दी थी, उस थ्योरी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट के बारे में हमने बात की थी। वहां पर हमने देखा था एक पेंजिया था जो दो पार्ट में टूटा था, अंगारा लैंड एंड गोंडवाना। अंगारा को हम लोरेशिया भी कहते हैं। लोरेशिया और गोंडवाना फिर फर्दर कई पार्ट्स में टूटे और आज जो कि अस्तित्व में धरती के ऊपर सात कॉन्टिनेंट्स है वो कॉन्टिनेंट आए। फिर इसके बाद हमने कुछ पोस्ट कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी देखी थी जो कि कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी का सपोर्ट करती है। तो वहां पर हमने कॉन्वेक्शनल करंट थ्योरी देखी थी। Convectional current theory Arthur Holmes के द्वारा दी गई थी। उन्होंने बताया था कि अर्थ के इंटीरियर में कुछ रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स के कारण एम्पल अमाउंट में हीट एनर्जी जनरेट होती है और वो हीट एनर्जी अर्थ के मेंटल से अर्थ की क्रस्ट तरफ मूव करती है और जब वो अर्थ की क्रस्ट को रेगुलरली हिट करती है तो हिट करने के कारण वो अर्थ की क्रस्ट को तोड़ देती है, एक फ्रैक्चर जनरेट कर देती है और वहां से लावा निकल के बाहर आ जाता है और एक नई क्रस्ट का फॉर्मेशन करता है। तो ये कॉन्वेक्शनल करंट थ्योरी देखी थी। फिर हैरी हेज ने दी थी सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी, जहां हमने मिड ओशनिक रिज की बात की थी। हमने देखा था कि समुद्र के अंदर की जो प्लेट है दे आर यंगर और कॉन्टिनेंट्स के ऊपर की जितनी भी प्लेट्स है वो प्लेट्स कंपैरेटिवली ओल्डर है। तो ये हमने सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी में देखा था। सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी को कंप्लीट की और कंप्लीट करने के बाद हमने बात की थी the plate tectonic theory. Plate tectonic theory किसने दिया था? मैकेंजी, मॉर्गन एंड पार्कर। इस टाइप के कई सारे आंसर्स आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में किए हैं। तो मैकेंजी, मॉर्गन एंड पार्कर ने प्लेट टेक्टोनिक की थ्योरी दी थी। वहां पर उन्होंने बताया था कि प्लेट एक दूसरे से कॉन्वर्ज होती है, डाइवर्ज होती है और ट्रांसफॉर्म मूवमेंट करती है। तो प्लेट के मूवमेंट की बात की थी। उसी मूवमेंट के साथ साथ हमने देखा था कौन कौन से लैंडफॉर्म बनते हैं। जब कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट कोलाइड होती थी तो फोल्ड माउंटेन बनते थे, जब प्लेट डाइवर्ज होती थी तो रिफ्ट वैली बनती थी। तो ये हमने कहां देखा था? प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के अंदर। प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के बाद हमने जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस की बात की थी। हमने देखा था कि अर्थ के एक्सटर्नल, अर्थ का जो क्रस्ट है उस क्रस्ट पर जो चेंजेस आते हैं वो चेंजेस किस कारण आते हैं, तो वो जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस थी जिसमें हमने एंडोजेनिक और एक्सोजेनिक फोर्स की बात की थी। एंडोजेनिक वो फोर्स थे जो इंटीरियर से आ रहे थे, एक्सोजेनिक वो फोर्स थे जो कि सन और ATMOSPHERE से अर्थ सरफेस पर लग रहे थे। एंडोजेनिक फोर्स में हमने डायस्ट्रोफिज्म देखा, डायस्ट्रोफिज्म को एपेओरोजेनिक ओरोजेनिक में देखा, एपेओरोजेनिक को डाउनवर्ड अपवर्ड मूवमेंट में क्लासिफाई किया, ओरोजेनिक को कॉम्प्रेशनल एंड टेंशनल फोर्स में देखा। कॉम्प्रेशनल फोर्स में टाइप्स ऑफ फोल्ट देखे, symmetrical fault, asymmetrical fault, recumbent fault, जहां से हमारी exam के अंदर क्वेश्चन भी आया है। तो फोल्ट देखे, फोल्ड को देखने के बाद हमने टेंशनल फोल्ट, फोल्ट के कारण बनने वाली ब्लॉक माउंटेन के बारे में देखा। ब्लॉक माउंटेन और फोल्ड माउंटेन में क्या डिफरेंस होता है, उस डिफरेंस की बात की। फिर हमने एक्सोजेनिक फोर्सेस को पढ़ा। एक्सोजेनिक फोर्सेस के अंदर हमने वेदरिंग को देखा, weathering, mechanical weathering, chemical weathering and biological weathering. Mechanical weathering के अंदर हमने बात की थी फ्रोस्ट की, टेम्परेचर की एंड प्रेशर की। वही केमिकल वेदरिंग के अंदर हमने कार्बोनेशन, हाइड्रेशन एंड ऑक्सीडेशन की बात की थी। बायोलॉजिकल वेदरिंग में मैंने बताया था आपको weathering due to flora and weathering due to fauna, कि किस तरीके से प्लांट्स जब किसी माउंटेन के ऊपर उग जाते हैं तो माउंटेन को तोड़ देते हैं और कुछ एनिमल्स जो होते हैं होल डिग करने के बाद माउंटेन को तोड़ देते हैं। तो हमने फ्लोरा और फ्योना के बेसिस पर किस टाइप से वेदरिंग होती है वो देखी थी। फिर हमने यहां पर इसका अगला देखा था मास मूवमेंट मास मूवमेंट के अंदर हमने क्या देखा था? मास मूवमेंट में देखा था कि ग्रेविटी के कारण जब पार्टिकल वेदर्ड हो जाता तो वेदर्ड पार्टिकल ग्रेविटी के सपोर्ट में जब अर्थ सरफेस पर गिरता है तो वही पार्टिकल के मास का मूवमेंट होता है। तो मास मूवमेंट की बात की थी, उसमें स्लो मूवमेंट, सडन मूवमेंट को देखा था। मास मूवमेंट के बाद हमने इरोजन की बात की थी, erosion by running water, erosion by ground water, erosion by sea wave, erosion by glacier, erosion by wind. Erosion by running water को हम फ्लूवियल इरोजन भी बोलते हैं और इरोजन बाय विंड को हम एओलिन इरोजन भी बोलते हैं। एओलिन इरोजन जो विंड से होता है, वो फ्लूवियल इरोजन जो होता है, फ्लूवियल इरोजन रनिंग वाटर से होता है। रनिंग वाटर के और इनके इरोजन के देखने के बाद ये कौन-कौन से लैंडफॉर्म का फॉर्मेशन करते हैं, उन लैंडफॉर्म्स की बात की थी। रिवर की स्टेजेस देखी थी, youth stages, mature stage and old stage. फिर हमने ग्लेशियर के लैंडफॉर्म की बात की थी, जहां से क्वेश्चन हमारी एग्जाम के अंदर पूछे हुए थे। इसे कंप्लीट करने के बाद हमने डिपोजिशन देखा था, डिपोजिशन हुआ, फिर कुछ क्वेश्चंस लगाए थे जो कि उस चैप्टर से काफी ज्यादा क्वेश्चंस आए थे। फिर इसके बाद कल हमने बात की थी कैटास्ट्रोफिक इवेंट्स के बारे में, कौन-कौन से कैटास्ट्रोफिक इवेंट्स होते हैं जो कि अर्थ सरफेस पर आते हैं, जो सडनली अर्थ सरफेस पर आते हैं। डायस्ट्रोफिक इवेंट्स तो वो होते हैं जो स्लोली आते हैं, बट कैटास्ट्रोफिक इवेंट्स वो इवेंट्स होते हैं जो अर्थ सरफेस पर सडनली आते हैं, वो सडनली आकर अर्थ की क्रस्ट को डिफॉर्म कर देते हैं। तो कैटास्ट्रोफिक इवेंट्स में हमने अर्थक्वेक देखा था, अर्थक्वेक का स्ट्रक्चर देखा, अर्थक्वेक की वेव्स देखी, कुछ कारण देखे जिनसे अर्थक्वेक आता है, जिनमें से कुछ नेचुरल रीजन थे और कुछ थे मैनमेड रीजन। रीजन की बात की। उसके बाद हमने वोल्केनिज्म देखा, वोल्केनिज्म कितने तरीके के होते हैं, कौन-कौन से वोल्केनिज्म होते हैं, वोल्केनो के पॉजिटिव इंपैक्ट, वोल्केनो के नेगेटिव इंपैक्ट। वोल्केनो को कंप्लीट करने के बाद हमने सुनामी की बात की थी, जो कि अगर समुद्र के अंदर अर्थक्वेक आ जाता है तो सुनामी का नाम ले लेता है, तो हमने सुनामी की बात की। तो ये था हमारा कैटास्ट्रोफिक इवेंट। कैटास्ट्रोफिक इवेंट को कंप्लीट करते ही हमारा जियोमॉर्फोलॉजी कंप्लीट हो जाता है। सब कुछ जो कि अर्थ के इंटीरियर और अर्थ के सरफेस से रिलेट करता है वो हमारा कंप्लीट हो जाता। अब हमने धरती तो कंप्लीट कर ली, अब हम बात करेंगे हवा के बारे में, अब हम बात करेंगे ATMOSPHERE के बारे में। ATMOSPHERE क्या होता है, ATMOSPHERE कैसे बनता है और इसी climatology का अप्लाइड फॉर्म क्या है, क्यों हम climatology पढ़ते हैं, क्यों आप जो कि आगे जाकर ऑफिसर्स बनोगे आप क्यों climatology पढ़ते हो। तो climatology जो है वो एक ATMOSPHERE साइंस है। ATMOSPHERE साइंस मतलब हमारे ATMOSPHERE में जितने भी फिनोमिना होते हैं उन फिनोमिना की जो साइंटिफिक स्टडी होती है उसे ही हम climatology कहते हैं। पहले जब एंशिएंट टाइम था, एंशिएंट टाइम पर कोई साइंटिफिक स्टडी नहीं होती थी, तब सिर्फ अजम्पशन किए जाते थे। जैसे पहले कहा गया था शुक्र चढ़ी सी बादरी रही शनिचर जाए, घाघ कहे सुने घाघरी बिन बरसे ना जाए। मतलब अगर शुक्रवार के दिन बादल बन जाते और वो शनिवार तक रुक जाते तो रविवार के दिन उनको बरसना ही पड़ता है। ऐसा अजम्पशन लगाया गया था कवि घाघ द्वारा, जो कि एंशियंट टाइम में हुआ करते थे इंडिया के। तो उन्होंने कई सारी इस टाइप की चीजें करते थे, लोगों को बताते थे बारिश के बारे में। बट आज इस मॉडर्न वर्ल्ड में हम उन बातों पर यकीन नहीं करते। अगर किसी एरिया के अंदर रेनफॉल होने वाली है तो बोलकर नहीं बताया जाता कि इतने दिन से बादल यहाँ आए तो बारिश होगी। बारिश के होने से पहले उस पर्टिकुलर एरिया की ह्यूमिडिटी चेक की जाती है, उस पर्टिकुलर एरिया के का प्रेशर देखा जाता है, वहां पर विंड की स्पीड क्या है, वहां पर क्लाउड का कितने क्वार्टर में कवर है, कितना ओवरकास्ट है, वो सारी चीजें देखकर एक डेटा निकाला जाता है जहां पर फोरकास्टिंग होती है वेदर की कि आज यहां पर बारिश होगी या नहीं होगी। तो इस तरीके से जो सारी चीजें आती है उन चीजों की बात की जाती है हमारे climatology के अंदर, जिसे हम ATMOSPHERE साइंस भी कहते हैं। तो इसी climatology के अंदर आज हम हमारा सबसे पहला टॉपिक स्टार्ट करेंगे, जिसे हम बोलते हैं composition and structure of atmosphere. क्यों? क्योंकि जो सारे फिनोमिना है वो उस एयर के घर में ही तो होते हैं। एयर का घर क्या है? ATMOSPHERE. तो उसी ATMOSPHERE के अंदर जो फिनोमिना होते हैं, तो पहले हम ये जानेंगे कि वो ATMOSPHERE क्या होता है, वो ATMOSPHERE बना कैसे, उसका COMPOSITION क्या है और उसका STRUCTURE क्या है। तो आज के इस Lecture के अंदर दोस्तों हम ATMOSPHERE के COMPOSITION और ATMOSPHERE के STRUCTURE की बात करेंगे और कई सारे क्वेश्चंस लगाएंगे। कुछ क्वेश्चन फैक्चुअल होंगे जो कि अभी तक हमने नहीं पढ़े बट जो कि आपके काम आएंगे। कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो अभी तक हम पढ़ चुके हैं वहां से, और कुछ क्वेश्चन यो वो हैं जो हम आज पढ़ेंगे और उन्हें फिर हम सोल्व करेंगे। तो इस टॉपिक के अंदर हम स्टार्ट करते हैं composition and structure of ATMOSPHERE। Composition और STRUCTURE ऑफ ATMOSPHERE के साथ साथ सबसे पहले देख लिया जाना चाहिए कि ATMOSPHERE क्या होता है। सो डेफिनेशन यहां पर मेंशन है, our planet earth is surrounded by deep blanket of gases. This gases cover the earth is known as ATMOSPHERE. हमारा जो ATMOSPHERE है हमें एक ब्लैंकेट की तरह कवर करके रखा हुआ है। हमारी जो धरती है इस अर्थ के ऊपर जो ब्लू इस कलर का आपको दिखाई दे रहा है, जिसने अर्थ को पूरा कवर करके रखा हुआ है, इट इज द ATMOSPHERE। ये जो ATMOSPHERE है, ये ATMOSPHERE कई सारी चीजों से मिलकर बना है। इस ATMOSPHERE की एक हाइट भी है। अगर अर्थ के सरफेस से बात करें तो जहां पर धरती पर हम खड़े हैं, ATMOSPHERE वहीं से चालू नहीं होता है। जिस मिट्टी पे हम खड़े हैं उस मिट्टी के अंदर भी जो ऑक्सीजन है, उसके अंदर भी जो कार्बन डाइऑक्साइड है, जो नाइट्रोजन है, वो नाइट्रोजन भी इसी शब्द का पार्ट है, इसी ATMOSPHERE का पार्ट है। तो ATMOSPHERE हमारी अर्थ सरफेस से स्टार्ट होता है और 29,000 किलोमीटर तक फैला है।
बाकी 29,000 किलोमीटर में से इतना बड़ा ATMOSPHERE हमारे लिए इफेक्टिव नहीं है। हमें सिर्फ और सिर्फ 25 किलोमीटर के ATMOSPHERE की बात करना है, क्योंकि 25 किलोमीटर ही वो एकमात्र ऐसा एरिया होता है जहां पर सारे वेदर फिनोमिना होते हैं, जहां पर सारी चीजें होती है। तो ATMOSPHERE क्या है? ATMOSPHERE गैसेस, डस्ट पार्टिकल और वाटर वेपर से मिलकर बना एक ब्लैंकेट है, जिस ब्लैंकेट ने हमारी पृथ्वी को कवर करके रखा हुआ है। तो ये था हमारा ATMOSPHERE। इसी में आगे देखें, an ATMOSPHERE is a mixture of many gases contain huge amount of solid liquid particle collectively known as aerosol. जो लिक्विड और सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं जो ATMOSPHERE के अंदर मिलते हैं उनको हम एरोसोल भी कहते हैं। और उसके बाद an ATMOSPHERE has no outer boundary, it just faded into the space. जो ATMOSPHERE है, ATMOSPHERE बहुत ज्यादा ऊपर तक जाता है, वैसे तो उसे 29,000 किलोमीटर की हाइट कहा गया है, बट वहां तक जाते जाते ATMOSPHERE पूरा मिक्स्ड हो जाता है स्पेस के अंदर, पूरा फेडेड हो जाता है। तो ATMOSPHERE जीरो से शुरू होता है बट खत्म पता नहीं कहां होता है। अलग-अलग बेसिस पर ATMOSPHERE की स्टडी की जाएगी, जिसे हम STRUCTURE भी कहेंगे ATMOSPHERE का। अब इसके बाद हम बात करते हैं इस ATMOSPHERE का ओरिजिन कैसे हुआ, किस तरीके से ये ATMOSPHERE आया। क्योंकि जब धरती बनी थी, जब टाइनी बॉल का एक्सप्लोजन हुआ था बिग बैंग के अंदर, तो बिग बैंग के साथ ना तो आपका ना मेरा जन्म हुआ था और ना ही इस धरती के ऊपर ATMOSPHERE का बर्थ हुआ था। तो हम बात करते हैं यहां पर कि ये जो हमारी धरती है, इस धरती का ATMOSPHERE कैसे बना। तो अर्थ का ATMOSPHERE पहले हाइड्रोजन और हीलियम से बना हुआ था। देखिए, the early ATMOSPHERE of earth was probably different in composition as the only hydrogen and helium was found in abundance. पहले का जो ATMOSPHERE था, उस ATMOSPHERE के अंदर कोई नाइट्रोजन नहीं था, कोई ऑक्सीजन नहीं था, कोई कार्बन नहीं था। उसके अंदर जो गैस सबसे ज्यादा थी, जो गैस आज सन के अंदर सबसे ज्यादा है, हाइड्रोजन, वही हाइड्रोजन और हीलियम हमारी अर्थ के ATMOSPHERE में सबसे पहली बार थी। बट अर्थ उस टाइम पर एक वर्सेटाइल स्टेज में थी जो चेंज हो रही थी रेगुलरली। वो चेंज होने के कारण क्या होता था कि पहले अर्थ का शेप बदलता था, अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स अर्थ के पार्टिकल्स के ऊपर एग्जर्ट नहीं हो पाता था। तो ये जो ATMOSPHERE था, ये ATMOSPHERE उड़ गया, ये ATMOSPHERE खाली हो गया। और फिर इसके बाद क्या हुआ, during the early life of earth there was extensive, extensive volcanism. So different gases like nitrogen, carbon dioxide, sulphur dioxide and water vapour came into the ATMOSPHERE. पहले जब अर्थ थी तो अर्थ के ऊपर से कई सारी वोल्केनो में से डीगैसिंग होती थी। इस वर्ड को हमेशा याद रखना, डीगैसिंग। डीगैसिंग में क्या होता था, अर्थ के इंटीरियर से गैसेस निकल के बाहर आती थी, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आती थी, नाइट्रोजन आती थी, सल्फर डाइऑक्साइड बाहर आती थी। तो ये गैस जब अर्थ से बाहर आती थी तो बाहर आने के बाद ये अर्थ के सराउंडिंग में फैल जाती थी। जब ये गैसेस अर्थ के सराउंडिंग में फैलती थी तो कुछ हद तक ग्रेविटेशनल फोर्स इनके ऊपर काम करता था, बट हमेशा ग्रेविटेशनल फोर्स लग नहीं पाता था। तो कई बार तो ये गैसेस उड़ जाती थी। फिर धीरे धीरे जैसे ही अर्थ कॉन्ट्रैक्ट होने लगी, अर्थ जो पहले बड़ा नेब्यूला था वो धीरे धीरे कॉन्ट्रैक्ट होने लगा, जो डिस्क थी वो डिस्क धीरे धीरे जब कॉन्ट्रैक्ट होने लगी तो उसका ग्रेविटेशनल बल बढ़ा और उसी ग्रेविटेशनल फोर्स ने धीरे धीरे इन एटमॉस्फेरिक गैसेस को होल्ड करना स्टार्ट कर दिया। और होल्ड करने के बाद क्या होता है आगे जानते हैं। उसके बाद क्या होता है कि जो गैसेस बाहर जाती थी उन गैसेस के अंदर थी वाटर वेपर भी। कल मैंने आपको बताया था वोल्केनो के अंदर से जब पानी निकलने लगता है, जिसे हम फ्यूमेरोल्स भी बोलते हैं, तो ऐसी की ऐसी वाटर वेपर अर्थ के इंटीरियर से भी आ रही थी। जब अर्थ एक गैस का गोला थी, इस टाइप का था अर्थ, उस टाइम पर जब ये गैसेस निकल के बाहर आती थी, वाटर वेपर निकल के बाहर आती थी, कई सारे कॉमेट्स, कॉमेट्स जो होते हैं ना, वो कॉमेट्स डायरेक्टली हिट करते थे अर्थ को। और जब ये कॉमेट्स अर्थ को हिट करते थे तो अर्थ को हिट करने के बाद क्या होता था, इन कॉमेट्स के अंदर जो फ्रोजन गैसेस होती थी, इन कॉमेट, कॉमेट्स के अंदर जो आइस होता था वो आइस मेल्ट हो जाता था। वो मेल्ट हो जाने के कारण अर्थ पर जितने भी गड्ढे थे उन गड्ढों के अंदर पानी भरने लगा। अर्थ पहले से ऐसी गोल नहीं है, गोल अर्थ आज भी नहीं है। अगर अर्थ का पानी निकाल दो, अर्थ गोल हमें स्पेस से दिखाई देती है, बट जो अर्थ सरफेस पर है उसे कभी पता नहीं चलता कि अर्थ क्या है। और अर्थ का पानी निकाल दो तो कहीं पर ओशन के कारण डिप्रेस्ड एरिया होगा, कहीं पर माउंटेन होगी, फिर कहीं ओशन होगा, फिर कहीं माउंटेन होगी। तो इस टाइप से अर्थ का शेप बनता है कुछ एग्जैक्टली सेम ऐसा नहीं, पर ऐसा ही रेगेड शेप बनता है अर्थ का, नॉट प्रॉपर सर्कल। तो जो लो लाइंड एरिया थे, जो डिप्रेस्ड एरिया थे, उन डिप्रेस्ड एरिया के अंदर जो वाटर वेपर थी, जो अर्थ के इंटीरियर से निकली थी, वो वाटर वेपर अर्थ के ATMOSPHERE में गई। और ATMOSPHERE में जाने के कारण उसका जैसे जैसे टेम्परेचर कम हुआ, तो टेम्परेचर के कम होने के साथ साथ वो वाटर वेपर कन्वर्ट हो गई, वो वाटर वेपर कंडेंस हो गई। और कंडेंस हो जाने के बाद वहां पर बने बादल। और जब बादल बने और धीरे धीरे अर्थ का टेम्परेचर कम होने लगा, तब उन बादलों ने बारिश की शुरुआत की। वहां पर अगली रिएक्शन हुई जिसे हम बोलते हैं प्रेसिपिटेशन। तो जैसे प्रेसिपिटेशन होने लगा तो ये जितने भी गड्ढे थे ये गड्ढे भर गए पानी से। और अर्थ के ATMOSPHERE में जो कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज्यादा मात्रा में थी, जो कि अर्थ के ATMOSPHERE को गर्म कर रही थी, वो कार्बन डाइऑक्साइड भी उस पानी के साथ मिलकर धरती पर गिर गई।
अब जो धरती है उसका ATMOSPHERE धीरे धीरे फेवरेबल होने लगा। अभी तक भी ATMOSPHERE के अंदर ऑक्सीजन नहीं आई है। अभी क्या हुआ है, पानी गिरा। कैसे गिरा पानी? हमारी वोल्केनो के अंदर से जब लावा बाहर गया, लावा के साथ साथ वाटर वेपर गई, तो वाटर वेपर ATMOSPHERE में जाकर कंडेंस हुई। कंडेंस हो जाने के बाद वो बादल बनी और फिर बारिश हुई। तो बारिश होने से जो लो एलिवेटेड एरिया थे, इन लो एलिवेटेड एरिया के अंदर भर गया पानी। और जैसे ही वाटर इन एरिया के अंदर एक्यूमुलेट हुआ, तो एक्यूमुलेट होने के कारण इस वाटर के अंदर कई सारे एनोरोबिक साइनोबैक्टीरियास आए। एनारोबिक बैक्टीरिया या फिर एनारोबिक रिएक्शन वो रिएक्शन होता है जो ऑक्सीजन की एब्सेंस में किया जाता है। तो ऑक्सीजन की एब्सेंस में यहां पर कई सारे एनारोबिक बैक्टीरियास आए और वो एनारोबिक बैक्टीरिया ने सांस लेना स्टार्ट किया। जब उन एनारोबिक बैक्टीरिया ने कार्बन डाइऑक्साइड को इंटेक किया और इन रिटर्न ऑक्सीजन को इमिट किया, तो धीरे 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 हमारे ATMOSPHERE के अंदर ऑक्सीजन का परसेंटेज बढ़ने लगा। और जब धीरे धीरे ऑक्सीजन का परसेंटेज बढ़ने लगा, जब तक अर्थ की ग्रेविटी नहीं थी वो ऑक्सीजन उड़ जा रही थी। फिर जैसे जैसे अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स और स्ट्रांग हुआ, तो और स्ट्रांग होते हुए उस ग्रेविटेशनल फोर्स के साथ वो सारी ऑक्सीजन अर्थ के ATMOSPHERE में रुक गई। और रुकने के बाद क्या हुआ, अर्थ के ATMOSPHERE की आउटर लेयर के अंदर ऑक्सीजन भी मिलने लग गई। तो यहां से हमको ऑक्सीजन ATMOSPHERE में आई थी। अब कई सारे आप लोगों का डाउट है कि सर यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड पहले थी, आप बता रहे हो सल्फर डाइऑक्साइड थी, तो फिर ऑक्सीजन बाद में क्यों आई? जो सल्फर डाइऑक्साइड में जो ऑक्सीजन वर्ड है और कार्बन डाइऑक्साइड में जो ऑक्सीजन वर्ड है, ये अलाइंड फॉर्म में है, ये मिलकर बना है। यहां तक जो ऑक्सीजन थी वो फ्री फॉर्म में नहीं मिल रही थी। अभी तक ऑक्सीजन जो थी, O2 जो होता है वो फ्री फॉर्म में नहीं मिल रहा था। ये फ्री फॉर्म में इस साइनोबैक्टीरिया के रेस्पिरेशन के कारण आया और उसी रेस्पिरेशन के साथ ATMOSPHERE बना। और ATMOSPHERE से फिर धीरे धीरे कुछ एम्फीबियंस ने जन्म लेना स्टार्ट किया, कुछ ऐसे एनिमल्स ने जन्म लेना स्टार्ट किया पहले जो कि सिर्फ और सिर्फ पानी के अंदर रहते थे, मराइन ऑर्गेनिज्म। फिर उन मराइन ऑर्गेनिज्म ने पहली बार जमीन पर पांव रखा और जमीन पर पांव रखने के बाद वो कहलाए एम्फीबियंस, जो कि पानी के अंदर भी रहते थे और जमीन के अंदर भी रहते थे। जैसे कि एक एम्फीबियन का नाम, जैसे कि मगरमच्छ, क्रोकोडाइल, जो कि पानी के अंदर भी रहता है और जमीन के ऊपर भी रहता है। तो यहां पर हमने कुछ बात की। फिर इसके बाद जो क्रोकोडाइल होते हैं, ये इसी टाइप के कई सारे एम्फीबियंस निकल के बाहर आए और उन एम्फीबियंस ने बाहर आने लगे। इसी तरीके से लिविंग क्रिएचर का फॉर्मेशन हुआ। तो पहले क्या बना, सबसे पहले जियोमॉर्फोलॉजी की बात की थी, तो सबसे पहले बनी थी अर्थ की क्रस्ट, और क्रस्ट के बाद दूसरी बात कर रहे हैं हम climatology की। तो climatology के अंदर क्या बना, सबसे पहले ATMOSPHERE। तो ATMOSPHERE कैसे बना समझ में आया, डीगैसिंग से। अर्थ के इंटीरियर से लावा निकल के बाहर आया, साथ साथ वाटर वेपर, कई सारी गैसेस, और गैसेस ने मिलकर धीरे धीरे हमारे अर्थ का ATMOSPHERE बनाया।
अब इसके बाद हम बात करते हैं कुछ कंपोनेंट्स की, जिसे कंपोनेंट ऑफ ATMOSPHERE भी कहते हैं, जिनने मिलकर हमारे ATMOSPHERE को बनाया है। प्यारे बच्चों, इस बात को हमेशा याद रखना, हमारी जो climatology होगी वो climatology सिर्फ और सिर्फ इन तीन शब्दों पर खेलेगी। पूरा जो हम पढ़ेंगे वो इन्हीं चीजों से मिलकर बना हुआ और इन्हीं के साथ साथ किया हुआ फिनोमिना होगा, जैसे कि gases, water vapour and dust particle. Gases का अपने आप में बहुत बड़ा रोल होता है। गैसेस के बाद वाटर वेपर जो होती है, वाटर वेपर ही वो चीज है जिससे बारिश होती है। वाटर वेपर ही वो तरीका है जिससे थंडर स्टॉर्म्स आते हैं, जिससे साइक्लोन्स आते हैं, समुद्र का पानी इवापोरेट होकर आसमान में जाता है, तो ये वाटर वेपर है। और डस्ट पार्टिकल, डस्ट पार्टिकल ही वो पॉइंट होते हैं जिसके सराउंडिंग में वाटर जा, वाटर वेपर जाती है और उस डस्ट पार्टिकल, उस हाइग्रोस्कोपिक पार्टिकल को न्यूक्लियस मानती है और उसके सराउंडिंग में क्लाउड बनाती है। और क्लाउड बनाने के बाद क्या होगा? बारिश होगी। तो डस्ट पार्टिकल, गैसेस और वाटर वेपर, इन तीनों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है ATMOSPHERE के अंदर। यही रीजन होते हैं किसी भी एरिया के टेम्परेचर के इंक्रीज होने का, किसी एरिया के अंदर प्रेशर के डिक्रीज होने का, किसी एरिया के अंदर विंड्स की स्पीड का। आप लोगों ने, हम climatology की बात कर रहे हैं, इस climatology के अंदर हम बात कर रहे हैं क्लाइमेट क्या होता है। हम यहां पर देख रहे हैं ATMOSPHERE, बट ATMOSPHERE को जाने उससे पहले एक और क्वेश्चन जो मेरे दिमाग में अभी पनप रहा है, वो क्वेश्चन ये है कि वेदर और क्लाइमेट में क्या अंतर होता है। आपने कई बार इस डिफरेंस को पढ़ा होगा, आपने जब छोटी क्लास के अंदर सोशल साइंस में पढ़ा होगा, आपके टीचर ने बताया होगा, आपके घर में किसी ने डिस्कस किया होगा। तो क्यों जब हम किसी एरिया की तरफ जाते, फॉर एग्जाम्पल आपको दिल्ली जाना है, आपको बंबई जाना है, तो आप इन एरिया की तरफ जाते हो तो जाते वक्त आप क्यों वहां का वेदर देखते हो, क्यों क्लाइमेट नहीं देखते हो? क्लाइमेट और वेदर में क्या डिफरेंस होता है? वेदर जो होता है, वेदर और क्लाइमेट के कुछ एलिमेंट्स होते हैं। First temperature, second pressure, third humidity, fourth wind speed, fifth cloud cover. तो ये जितने भी पॉइंट्स यहां पर दिखाई दे रहे हैं आपको, temperature, pressure, humidity, wind speed, cloud colour, these all are the element of weather and climate. अगर आपको किसी एरिया का वेदर जानना है, सपोज करो जैसे आप अभी सभी लोग देहरादून में हो और देहरादून से आपको हिमाचल प्रदेश के अंदर जाना है, तो हिमाचल प्रदेश के अंदर आप किसी एक जगह ले लेते हो धर्मशाला। अगर आपको धर्मशाला जाना है तो धर्मशाला जाने से पहले आप चेक करोगे कि वहां का वेदर कैसा है। तो जब आप उस जगह का वेदर चेक करोगे तो उस वेदर के साथ साथ आपको क्या मिलेगा, वहां का टेम्परेचर, वहां का प्रेशर, वहां की ह्यूमिडिटी, वहां की विंड की स्पीड, वहां के क्लाउड का कवर, और इन सबसे मिलकर बनता है वहां की रेनफॉल। तो इन चीजों की बात की जाएगी कब, जब आप किसी एरिया के वेदर की बात करोगे। तो वेदर मतलब एक एरिया के अंदर मिलने वाले इन सारे एलिमेंट की स्टडी एक छोटे टाइम के लिए। Weather is for the small duration and climate is for the long time, at least 21 year, 21 साल तक एक बड़ी से एरिया के अंदर जब ये सारी कंडीशन स्टेबल रहे, उन स्टेबल कंडीशन को वहां का क्लाइमेट कहते हैं। वो वेदर क्या होता है, एक एरिया का या फिर डायर्नल भी हो सकता है, एक एक दिन का। आज इन तीनों की ये जो एलिमेंट्स मैंने बताए इनमें कुछ चेंज आ जाएगा तो वो आज के वेदर में चेंज हो जाएगा। अगर यदि ये एलिमेंट सेम होंगे तो कल के वेदर और आज के वेदर बराबर हो जाएगा। तो वेदर क्या होता है, एक छोटे टाइम का, एक छोटे एरिया का, स्मॉल टाइम स्मॉल एरिया, कि ये जो क्लाइमेटिक कंडीशन होती है जो मेरे पीछे लिखी है, इन सारी क्लाइमेटिक कंडीशन को वहां का वेदर कहा जाता है, इन सारे एलिमेंट को। और यही सारे एलिमेंट अगर किसी एरिया के अंदर लॉन्ग टाइम तक रहे तब उन्हें क्लाइमेट कहा जाता है। और ये सारे एलिमेंट किस तरीके से चेंज होते हैं, ये एलिमेंट इन्हीं चीजों से चेंज होते हैं, water vapour, gases, dust particle, क्योंकि गैसेस रिस्पॉन्सिबल होती है किसी भी एरिया के अंदर का टेम्परेचर इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए। वाटर वेपर जरूरी होती है उसी एरिया के टेम्परेचर को इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए। और temperature is inversely proportional to pressure. जो टेम्परेचर होता है उसको किसने इंपैक्ट कर दिया, वाटर वेपर ने। वो टेम्परेचर ने किसको इंपैक्ट कर दिया, प्रेशर को। वो प्रेशर ही एक कारण होता है जिसकी वजह से विंड चलती है। मतलब इसने अल्टीमेटली किसको इंपैक्ट कर दिया, विंड को। वो विंड जब समुद्र के ऊपर से पार होती है, जब कोई ओशियन है उस ओशियन से जब विंड पास होती है तो क्या करती है, उसके ऊपर का सारा मॉइस्चर अपने साथ कलेक्ट करके कहां आती है, कॉन्टिनेंट की तरफ, और फिर करवाती है बारिश। तो यही सारे वो फैक्टर हैं जो फैक्टर उन सारे एलिमेंट को इंपैक्ट करते हैं जो हमने अभी पिछले ये स्लाइड के अंदर देखें, ये सारे element dust particle, water vapour और गैसेस से इंपैक्ट होते हैं और इन सभी की साइमल्टेनियस स्टडी को ही हम climatology कहते हैं। अब हम बात करते हैं सबसे पहले कंपोनेंट के बारे में जो कि हमारे ATMOSPHERE के अंदर है, that is gases. हमारे ATMOSPHERE के अंदर कौन-कौन सी गैसेस मिलती है, कितनी कितनी मिलती है, तो उन गैसेस की बात करें तो गैसेस जो हमारे ATMOSPHERE में मिलती है उन्हें हम दो पार्ट में क्लासिफाई करते हैं, the constant gas and the variable gas. नाम से क्लियर हो रहा, कांस्टेंट गैस वो गैसेस होती है जिनका जो COMPOSITION है वो हमेशा फिक्स रहे, जिनका जो परसेंटेज है वो हमेशा फिक्स रहे, वो गैस होती है कांस्टेंट गैस। ठीक है, their composition always remain constant in ATMOSPHERE. जितना भी उनका परसेंटेज है, जैसे नाइट्रोजन 78%, ऑक्सीजन 21% एंड नियॉन 0.002%। तो ये जो परसेंटेज है ये परसेंटेज हमेशा कायम रहता है, ये इतना ही रहता है। तो therefore these are the constant gases. वही वेरिएबल गैस क्या होती है? वेरिएबल गैसेस वो गैसेस होती है जिनका जो COMPOSITION है वो कांस्टेंट नहीं हो, वो चेंज होता रहे। Their composition not always remain constant in ATMOSPHERE, वो COMPOSITION चेंज होता रहे। जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड 0.036%, ओजोन 0.00006%, उसके बाद मीथेन 0.00017%। तो मीथेन, ओजोन और कार्बन डाइऑक्साइड इनका परसेंटेज वेराई करता रहता है, वेरी करता रहता है ATMOSPHERE के अंदर। तो यहां पर इनका परसेंटेज वेरी क्यों करता है? जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, तो अब ये जो हमारी एज है, जो मॉडर्न वर्ल्ड है, इस मॉडर्न वर्ल्ड में कई सारी इंडस्ट्रीज के कारण, ऑटोमोबाइल्स के कारण, जो हमारे व्हीकल्स होते हैं उसके कारण, डिफॉरेस्टेशन के कारण, फॉरेस्ट फायर के कारण क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज ATMOSPHERE के अंदर धीरे धीरे बढ़ रहा है। और इस बढ़ते हुए परसेंटेज के कारण क्या हो रहा है, ग्रीन हाउस इफेक्ट हो रहा है, इससे क्लाइमेट चेंज हो रहा है, सी लेवल राइज हो रहा है। सी लेवल होता है जो बेटा, अगर सी लेवल पॉजिटिवली या फिर नेगेटिवली राइज हो तो उसे हम यूस्टेटिक चेंज कहते हैं। इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव सी लेवल चेंज होता है। अगर सी लेवल पॉजिटिवली चेंज हो रहा मतलब सी लेवल बढ़ रहा है, और सी लेवल नेगेटिवली चेंज हो रहा मतलब सी लेवल घट रहा है, तो उस कंडीशन को यूस्टेटिक चेंज कहते हैं। तो यूस्टेटिक चेंज कार्बन डाइऑक्साइड के कारण होता है। कैसे होता है? कार्बन डाइऑक्साइड एक ग्रीन हाउस गैस है। कार्बन डाइऑक्साइड की एक प्रॉपर्टी है, कि जो किरणें सूरज से धरती पर आती है उन किरणों को तो ये धरती पर आ जाने देती है, बट वो किरणें या फिर वो रेस जो धरती से स्पेस में वापस जाती है अपने हीट को बैलेंस करने के लिए, अपने बजट को बैलेंस करने के लिए, उनको ये कार्बन डाइऑक्साइड बाहर नहीं जाने देती। तो क्या होता है, जो धरती की जो किरणें हैं जो धरती से बाहर जाती है, जिन्हें हम लॉन्ग वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन भी कहते हैं, वो वेव ट्रैप हो जाती है और उन्हीं वेव्स के ट्रैप हो जाने के कारण ग्रीन हाउस इंपैक्ट होता है। उन्हीं वेव्स के ट्रैप हो जाने के कारण क्या होता है, ओवरऑल अर्थ का टेम्परेचर धीरे धीरे इंक्रीज होता है। और जब अर्थ का टेम्परेचर धीरे धीरे इंक्रीज होगा तो हमारी धरती माता के ऊपर जो उत्तरी पोल और वो जो दक्षिणी पोल पर जो बर्फ है वो बर्फ होगी मेल्ट। और जब ये आइस मेल्ट होगी तो आइस के मेल्ट हो जाने के कारण क्या होगा, समुद्र के अंदर पानी बढ़ेगा। क्या होगा, बर्फ जो पिघल के पानी में बदलेगी तो क्या होगा, सी लेवल राइज होगा। और सी लेवल राइज हो जाने के कारण जो भी कोस्टल एरिया है वो कोस्टल एरिया डूब में आएंगे। तो इस तरीके से ये कार्बन डाइऑक्साइड इंपैक्ट करता है। दूसरा ओजोन, ओजोन भी चेंज होता रहता है। ओजोन कैसे चेंज होता है, हमारे यहां पर पहले रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर के अंदर जो गैस यूज की जाती थी जिसे हम सीएफसी भी कहते हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन को जब हम यूज करते थे तो ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन जब ATMOSPHERE में जाती थी तो ATMOSPHERE में ये O3 यानी ओजोन से रिएक्शन करती थी और ओजोन से रिएक्शन करने के बाद इस ओजोन के एक ओ को तोड़ देती थी। फिर यहां क्या बचता है, O2, और O2 हमारे ATMOSPHERE में ऑलरेडी प्रेजेंट है और O2 हमें सन से आने वाली हार्मफुल रेडिएशन से नहीं बचाता। तो जब ये हार्मफुल रेडिएशन से नहीं बचाता, मतलब ओजोन को कौन डिप्लेट कर रहा था, सीएफसी, ओजोन का डिप्लेशन हो रहा था। तो ओजोन जो लेयर है, ओजोन लेयर का जो कॉन्सेंट्रेशन है ATMOSPHERE के अंदर, जो COMPOSITION है, वो COMPOSITION भी चेंज हो रहा है, जैसे कि कार्बन का हो रहा, पर कार्बन का जो COMPOSITION है वो बढ़ रहा है और ओजोन का जो COMPOSITION है वो कंपेरेटिवली घट रहा है। दूसरा मीथेन, मीथेन के सोर्सेस अलग-अलग होते हैं। मीथेन जैसे बा-, आपने बायोगैस का देखा होगा जहां से मीथेन निकलती है। उसके अलावा जो चावल के खेत होते हैं, जो धान के खेत होते हैं, जब उन धान के खेतों को पानी से लबालब भर दिया जाता है, जब आपने देखा होगा दूर दराज तक जब खेत, धान के खेत पानी से भर दिए जाते हैं तो ऐसे लगते हैं जैसे कोई तालाब फूट गया होगा। सारे एरिया के अंदर कमर कमर तक, घुटने घुटने तक पानी रहता है। तो उस टाइम पर उन धान के खेतों से मीथेन गैस निकलती है और यही मीथेन गैस अपने परसेंटेज को वेराई करती है। वही कांस्टेंट गैसेस जो होती है, कांस्टेंट गैसेस का जो परसेंटेज ATMOSPHERE के अंदर होता है वो परसेंटेज फिक्स होता है, वो परसेंटेज नहीं बदलता। Constant gas and variable gas. I hope ये वाला पॉइंट आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा।
अब गैसेस में बात करते हैं ऑक्सीजन की। ऑक्सीजन का क्या यूज होता है? Respiration and combustion. Respiration मतलब सांस लेना और कंबशन मतलब किसी भी चीज को जलाना, वहां पर ऑक्सीजन का यूज होता है। इसके अलावा भी ऑक्सीजन के कई यूज होते हैं, बट बताने की जरूरत नहीं है आपको। कई सारी इंडस्ट्रीज में ऑक्सीजन यूज होती है, कई सारे एक्सपेरिमेंट में ऑक्सीजन को यूज किया जाता है। उसी के साथ साथ नाइट्रोजन, नाइट्रोजन को प्लांट इंटेक करते एक नाइट्रोजन की साइकिल होती है पूरी, जिसे आपने छोटी क्लासेस के अंदर पढ़ा होगा, जिसे आप फर्दर आगे देखोगे, जिसे नाइट्रोजन साइकिल बोलते हैं। उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड को फोटोसिंथेसिस के फॉर्म में प्लांट्स यूज करते हैं। जो प्लांट्स होते हैं वो प्लांट्स CO2 को इंटेक करते हैं, इनहेल करते हैं और ऑक्सीजन को इमिट करते हैं। तो फोटोसिंथेसिस के लिए कार्बन डाइऑक्साइड को यूज किया जाता है। ये कार्बन डाइऑक्साइड का बहुत बड़ा एक रोल है, जो एकमात्र या फिर वैसे तो कई सारे उसके पॉजिटिव रोल है, बट जिसमें से सबसे बड़ा जो पॉजिटिव रोल है वो ये है कि प्लांट इसे लेते हैं। वो प्लांट जब लेंगे तो इन रिटर्न ऑक्सीजन बाहर निकालेंगे। तो फोटोसिंथेसिस के लिए प्लांट इसे यूज करते हैं। It absorb long wave terrestrial radiation and re-radiate it back to the earth surface. Thus carbon dioxide is a greenhouse gas which is responsible for increasing temperature on lo-, in lower atmosphere. मतलब जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था ग्रीन हाउस का पूरा रोल कि कार्बन डाइऑक्साइड होती है, वो कार्बन डाइऑक्साइड क्या करती है ATMOSPHERE के अंदर जो भी लॉन्ग वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन जाती है, देखो दो पार्ट में होती है रेडिएशन, एक जो सन से आती है उन्हें हम बोलते हैं शॉर्ट वेव सोलार रेडिएशन। सूर्यदेव से जो किरणें धरती पर आती है इन्हें हम बोलते हैं शॉर्ट वेव सोलार रेडिएशन। जब ये अर्थ के ऊपर आ जाती है फिर अर्थ इन्हीं सारी किरणों को री रेडिएट करती है, ATMOSPHERE के बाहर निकालती है। तो जब अर्थ इन्हें ATMOSPHERE के बाहर निकालती है तब इसे कहा जाता है long wave terrestrial radiation. Short wave solar radiation जो सन से आती धरती तक, और लॉन्ग वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन जो अर्थ से जाती है स्पेस में बाहर। जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है, कार्बन डाइऑक्साइड यहां पर एक ब्लैंकेट का रोल प्ले करती है। जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है इस एरिया के अंदर एक ब्लैंकेट का रोल प्ले करती है। मतलब जो CO2 होती है वो CO2 इस गैस को तो अंदर आने देती है, बट इस लॉन्ग वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन को इंटायरली बाहर नहीं जाने देती। इसीलिए अर्थ का टेम्परेचर बढ़ता है, जिसे हम ग्रीन हाउस बोलते हैं, जिसके बारे में हमने थोड़ी देर पहले बात की थी। ठीक है, it is responsible to increase the temperature in lower atmosphere.
The concentration of CO2 is gradually increasing due to burning fossil fuel, smoke, automobile and deforestation. मैंने थोड़ी देर पहले भी आपको बताया था कि ऑटोमोबाइल के कारण, दूसरा फॉसिल फ्यूल्स और डिफॉरेस्टेशन के कारण जो कार्बन डाइऑक्साइड है उस कार्बन डाइऑक्साइड का टेम्परेचर ATMOSPHERE के अंदर इंक्रीज हो रहा है। तो ATMOSPHERE के अंदर धीरे धीरे कार्बन बढ़ेगी, वही कार्बन धीरे धीरे ग्रीन हाउस गैस को भी बढ़ाएगी या फिर ग्रीन हाउस का इफेक्ट भी बढ़ाएगी। ये था कार्बन का यूज। कार्बन के बाद नेक्स्ट होती है ओजोन। ओजोन जो होती है वो हमारे लोअर ATMOSPHERE में होती है। लोअर ATMOSPHERE मतलब कि जो ATMOSPHERE का सबसे निचला हिस्सा होता है, जिसमें स्ट्रेटोस्फीयर आती है, ट्रोपोस्फीयर आती है। तो स्ट्रेटोस्फीयर जो ATMOSPHERE की दूसरी लेयर है, उस स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर पाई जाती है ओजोन लेयर, और ये ओजोन लेयर हमें सूरज से आने वाली हार्मफुल किरणों से बचाती है। उन हार्मफुल रेडिएशन, उन harmful short wave solar radiation को हम यूवी रेस भी बोलते हैं, यूवी रेस या फिर अल्ट्रावायलेट रेस। तो अल्ट्रावायलेट रेस से हमें ओजोन लेयर बचाती है, और ओजोन लेयर जो है वो उसको मेजर किया था, जो एटमॉस्फेरिक ओजोन लेयर है उसे मेजर किया जाता है डॉब्सन यूनिट के अंदर। डॉब्सन वो यूनिट है जिसके अंदर एटमॉस्फेरिक जो गैसेस होती है, एटमॉस्फेरिक ओजोन को मेजर किया जाता है। अब ओजोन हो, ओजोन होल हो चुका था एंटार्क्टिका के ऊपर। एंटार्क्टिका जो कि हमारा साउथ पोल है, उस साउथ पोल के ऊपर ओजोन में होल हुआ था, और वो ओजोन में होल हुआ था हमारे द्वारा इमिट किए गए पोल्यूशन के कारण, सीएफसी के कारण। तो जब इस एरिया के अंदर होल हो गया था, तो होल कैसे हुआ था, जो मैंने प्रोसेस आपको बताई थी कि O3 से Cl ने रिएक्ट, रिएक्शन की और Cl ने रिएक्ट करने के बाद एक O को तोड़ दिया, O2 बचा ATMOSPHERE के अंदर, तो O2 को यूवी जो रेस थी उस यूवी रेस ने आसानी से पार कर दिया। और इस आस, it's not VV, it's UV. तो इस यूवी रेस ने इस होल को पार करने के बाद अर्थ सरफेस के ऊपर इसने एंटर किया, और जब अल्ट्रावायलेट रेस अर्थ सरफेस पर आती है, so it is harmful for each and every living creature. ये कई सारे टाइप की डिसीज करती है, कैंसर कर देती है, उसके बाद पेड़ पौधों को जला देती है। क्यों? क्योंकि ये सूरज से निकलने वाली harmful short wave solar radiation है जिसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है। ये फ्रीक्वेंसी और रेडिएशन क्या होता है इस बारे में हम इंसोलेशन वाले चैप्टर में बात करेंगे। तो ये धरती पर आती है, फिर इसे रोकने के लिए बना, बनाया गया था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1980s के दशक में, 1980 के दशक में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल लाया गया था, और उस मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के अंदर कई सारी कंट्रीज ने मिलकर एक बॉन्ड साइन किया था, एक प्लेज ली थी कि हम उन सारे पोल्यूटेंट्स का इमिशन बिल्कुल कम कर देंगे जो कि किसी ना किसी तरीके से ओजोन लेयर को डिप्लीट करते हैं। तो Montreal protocol is directly related with the ozone, और ओजोन को बचाने के लिए ही ये किया गया था।
इसके बाद अगली हम बात करते हैं, यहां पर हमारा गैसेस पूरा कंप्लीट हो जाता है। गैसेस में हमने वेरिएबल और कांस्टेंट गैसेस देख ली। वेरिएबल गैसेस जो कि वेराई करती है और कांस्टेंट गैसेस जो होती है वो वेराई नहीं करती। तो वेरिएबल और कांस्टेंट गैस देखी। वेरिएबल और कांस्टेंट गैसेस के अंदर हमने कार्बन की बात की, वेरिएबल गैस में मीथेन की बात की, ओजोन की बात की। वहीं कांस्टेंट गैस के अंदर हमने नाइट्रोजन, कार्बन की बात की। तो इन्हीं गैसेस के बाद अगला जो इंपॉर्टेंट पार्ट आता है हमारे ATMOSPHERE का, वो पार्ट है हमारा वाटर वेपर। वाटर वेपर जो हमारा ATMOSPHERE में प्रेजेंट है, it cover zero to five percent volume of our ATMOSPHERE। हमारा ATMOSPHERE की वॉल्यूम अगर हंड्रेड है तो उस हंड्रेड का पांच प्रतिशत हिस्सा, पांच प्रतिशत हिस्सा ये वाटर वेपर कवर करके रखा हुआ है, जिसे हिंदी में आई थिंक सो वाष्प भी कहते हैं। तो इसी वाटर वेपर ने हमारे ATMOSPHERE का पांच परसेंट एरिया कवर करके रखा हुआ है। Climatically it is very important constituent of our ATMOSPHERE। बिल्कुल क्लाइमेट के तौर तरीके पर देखा जाए, जलवायु के तरीके पर देखा जाए, तो ये वाटर वेपर हमारे ATMOSPHERE में एक सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती है। क्या सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती है कि बारिश कहां से होगी अगर यदि आपके ATMOSPHERE में वाटर वेपर ना होगी, थंडर स्टॉर्म कहां से आएगा, साइक्लोन्स कैसे चलेंगे, किसी एरिया के अंदर पानी का जो कमी होती है वो दूर कैसे होगी, किसान अपनी फसल कैसे उगाएगा, खेती कैसे होगी। तब इन चीजों को देखते हुए वाटर वेपर अपना एक रोल प्ले करती है। वाटर वेपर कंडेंस होती है और बारिश कराती है। तो क्लाइमेटिकली वाटर वेपर का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। The atmospheric water vapour is received through the process of evaporation from the water bodies. हमारी अर्थ सरफेस के ऊपर कई सारी वाटर बॉडीज है, जैसे लेक्स हैं यानी कि तालाब, एक होते पॉन्ड। लेक और पॉन्ड लगभग सभी लोगों को एक ही लगते हैं, बट इनमें काफी डिफरेंस है। पॉन्ड जो होता है वो तालाब होता है और लेक जो होता है वो झील होती है। लेक कंपेरेटिवली बहुत बड़े होते हैं और पॉन्ड थोड़े छोटे होते हैं। पॉन्ड डेप्थ में कम होते हैं और लेक डेप्थ में ज्यादा होते हैं। तो लेक में जिनकी डेप्थ ज्यादा होती है उसमें इंटायर एरिया तक सनलाइट नहीं जा पाती, और जो पॉन्ड होते हैं, पॉन्ड छोटे से होते हैं तो उनका फोटिक जोन होता पूरा, मतलब पूरे डेप्थ तक सनलाइट जाती है। और अगर डेप्थ तक सनलाइट जाएगी तो क्या होगा, डेप्थ तक लिविंग ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे। वहीं लेक के अंदर क्या होता है, डेप्थ तक जो सोलर रेडिएशन है वो नहीं जा पाता, सनलाइट नहीं जा पाती, तो जो लिविंग क्रिएचर है वो सिर्फ अपर लेयर के अंदर ही मिलेंगे लेक में, और पॉन्ड में वो अन-, काफी अंदर तक मिलेंगे। तो कई सारे lake, pond, river, reservoir, sea, ocean, gulf and bay जैसे वाटर बॉडीज के ऊपर जब सूरज की किरणें पड़ती है तो वाटर कन्वर्ट हो जाता है वाटर वेपर में, और वाटर वेपर कन्वर्ट होने के साथ साथ वो ATMOSPHERE में वर्टिकली ऊपर मूवमेंट करता है।
जैसे वो वर्टिकली ऊपर मूवमेंट करता है with the latent heat of evaporation, the hidden energy, उसके साथ जैसे जैसे वो ऊपर जाता है, ऊपर जाने के बाद क्या बना लेता हो, कंडेंस होकर बादल। तो ये वाटर वेपर है, इस वाटर वेपर का सोर्स क्या हुआ, वही वाटर बॉडीज जहां पर इवापोरेशन हुई है। The rate of evaporation depends upon the temperature, बिल्कुल सही बात है। जिस एरिया का टेम्परेचर ज्यादा होगा उस एरिया पर इवापोरेशन भी ज्यादा होगी। जैसे कि ये है हमारी अर्थ, ये है zero degree equator and this one is Tropic of Cancer and this one is Tropic of Capricorn. तो ये जो एरिया है, इस एरिया के अंदर सनलाइट साल भर रहेगी और जहां पर सनलाइट थ्रू आउट द ईयर रहेगी, मतलब it is the heat surplus zone. तो हीट सरप्लस जोन हो जाने के कारण यहां पर टेम्परेचर सफिशिएंट रहेगा और उसी सफिशिएंट टेम्परेचर के कारण क्या होगा, जितना ज्यादा टेम्परेचर बढ़ेगा उतना ज्यादा इवापोरेशन होगा। और वही पोलार एरिया जो है, नॉर्थ पोल, साउथ पोल, इन पोलार एरिया पर सन की रेस स्लांटिंग जाएगी। यहां पर कैसी जा रही थी, परपेंडिकुलर, और यहां पर कैसी जाएगी, स्लांटिंग रेस। तो स्लांटिंग रेस जाने के कारण इन नॉर्थ पोल और साउथ पोल की तरफ टेम्परेचर कम रहेगा। तो टेम्परेचर कम होने के कारण नॉर्थ पोल, साउथ पोल या फिर हाई लेटीट्यूड्स जैसे कि 40 degree, 50 degree, 60 degree, 70 degree, 80 degree, 90 degree, तो ये जो लेटीट्यूड्स होती है 40, 50, 60, 70, 80 एंड 90, इन लेटीट्यूड्स पर सनलाइट कम होगी तो सनलाइट कम होने के कारण यहां पर इवापोरेशन भी कम होगा और इवापोरेशन कम होगा तो यहां के ATMOSPHERE में वाटर वेपर का कॉन्सेंट्रेशन भी कम होगा। तो वाटर वेपर जो होगी हमें ज्यादा से ज्यादा ट्रॉपिकल ATMOSPHERE के अंदर देखने को मिलती है। तो यहां पर देखते हैं, the evaporation is high near equator and low near pole. थोड़ी देर पहले मैंने बताया, तो इवापोरेशन जब इक्वेटर पे हाई होगी तो हाई होने के कारण इक्वेटर पर वाटर वेपर भी ज्यादा होगी और वहीं पोलार रीजन पर वाटर वेपर कम होगी। Next point, in tropical atmosphere water vapour is 2.6%। जो ट्रॉपिकल रीजन था इस रीजन के अंदर वाटर वेपर होती है 2.6%। वही जो 50 डिग्री होती है, ये वाला एरिया या फिर ये वाला एरिया, इस 50 डिग्री के ऊपर वाटर वेपर कितनी होती है, मात्र 0.9%, 70 डिग्री पर 0.2%।
यहां पर 0.9% और यहां पर 0.2%, मतलब वाटर वेपर का कॉन्सेंट्रेशन इक्वेटर से पोल की तरफ जाने पर धीरे धीरे कम होता जाता है। इसके बाद 90% of water vapour remains only up to the height of 5 kilometre, 5 kilometre. मतलब जो वाटर वेपर होती है वो वाटर वेपर ज्यादा से ज्यादा सिर्फ और सिर्फ 5 किलोमीटर तक मिलती है। मैंने बोला था ना आपको कि जितने भी ATMOSPHERE एक फिनोमिना की हम बात करेंगे वो सारे फिनोमिना 25 किलोमीटर से नीचे की हाइट पर होंगे, जिसमें water vapour, dust particle, gases सब आ जाएगा। तो जो वाटर वेपर होती है, वाटर वेपर सिर्फ और सिर्फ 5 किलोमीटर तक मिलती है। क्यों? क्योंकि ग्रेविटी भी इसके ऊपर लगती है, और जब ये 5 किलोमीटर तक जाती है तो 5 किलोमीटर तक जाते जाते ही ये बादल बन जाती है, और बादल बनके फिर बरस जाती है। फिर अगली बार जब सनलाइट गिरेगी, वाटर इवेपोरेट होगा, वाटर वेपर पर ऊपर जाएगी, 5 किलोमीटर तक जाएगी, और 5 किलोमीटर जाने के बाद फिर कंडेंसेशन होगा और बारिश हो जाएगी। तो ये होती है वाटर वेपर। और वाटर वेपर भी कार्बन डाइऑक्साइड की तरह ग्रीन हाउस गैस का रोल प्ले करती है। शॉर्ट वेव रेडिएशन को अलाउ कर देती है और लॉन्ग वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन को रेडिएट आउट होने के लिए रोक देती है। Next is dust particle. Gases की बात होगी, वाटर वेपर की बात हो गई, अब हम बात करते हैं डस्ट पार्टिकल के बारे में। Dust particle, the solid particle present in the atmosphere include particulate matter, salt particle, smoke and volcanic ash. इतने सारी चीजों से मिलकर जो ATMOSPHERE के अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं उन्हें हम करते हैं डस्ट पार्टिकल। जो टिंडल इफेक्ट आपने देखा होगा, वो टिंडल इफेक्ट भी डस्ट पार्टिकल के थ्रू ही होता है। तो इस टाइप के पार्टिकल्स जो ATMOSPHERE के अंदर होते हैं उन सारे पार्टिकल्स को हम डस्ट पार्टिकल भी कहते हैं। डस्ट पार्टिकल जो होता है, the particulate matter help in scattering of solar radiation which aids varied charming colour during sunrise and sunset. The sky appear blue due to scattering of light, scattering of solar radiation by dust particle. जो आसमान होता है, आसमान के अंदर सनसेट मतलब सूर्यास्त और सनराइज यानी सूर्योदय के टाइम पर जो चार्मिंग गोल्डन और ऑरेंज कलर दिखाई देता है, वो कलर हमें इन्हीं डस्ट पार्टिकल पर लाइट की स्कैटरिंग के कारण दिखाई देता है। और यही लाइट के ब्लू कलर की ज्यादा स्कैटरिंग होने के कारण यहां पर हमें पूरे स्काई का कलर ब्लू भी दिखाई देता है। तो blue colour of sky is just because of scattering of light on dust particle. And evening और मॉर्निंग डाउन और डस्क के टाइम पर जो वेराइड चार्मिंग कलर्स होते हैं, these are also because of the dust particle. Dust particle का एक और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है, वो रोल होता है कि ये जो डस्ट पार्टिकल होते हैं, इन डस्ट पार्टिकल के अराउंड, ये जो डस्ट पार्टिकल है, इस डस्ट पार्टिकल के अराउंड वाटर वेपर एक्यूमुलेट हो जाती है। वो वाटर वेपर एक्यूमुलेट हो जाने के बाद क्या करती है, यहां पर एक बादल बनाती है। तो जब भी क्लाउड बनता है तो क्लाउड एक हाइग्रोस्कोपिक सोल्ड पार्टिकल को एक सेंटर बनाकर उसके सराउंडिंग में बनता है। तो ये जो यहां पर मेंशन्ड है हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई, इस हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई के अराउंड वाटर वेपर एक्यूमुलेट होती है और एक्यूमुलेट हो जाने के बाद यहां पर होता है कंडेंसेशन, और कंडेंसेशन से यहां पर बनते हैं बादल। तो आप खुद सोचो डस्ट पार्टिकल का कितना इंपॉर्टेंट रोल है कि अगर डस्ट पार्टिकल नहीं होंगे तो बादल नहीं बनेंगे, और बादल नहीं बनेंगे तो प्रेसिपिटेशन नहीं होगा। तो ये डस्ट पार्टिकल का एक इंपॉर्टेंट रोल होता। हमारे exam के अंदर क्वेश्चन कैसे पूछते हैं, जैसे कि ओजोन जो ATMOSPHERE के अंदर है उसको मेजर कौन सी यूनिट से करते हैं, डस्ट पार्टिकल जो ATMOSPHERE के अंदर है, या फिर इस टाइप से पूछते हैं कि जो ATMOSPHERE का ब्लू कलर है वो किस कारण है, तो हम बोल देते हैं स्कैटरिंग ऑफ सनलाइट, जो सनलाइट होती है उसके स्कैटरिंग के कारण होता है। हमारे जो क्लाउड्स होते हैं उसके सेंटर को क्या बोला जाता है, तो it is the hygroscopic nuclei, जिसके अराउंड क्लाउड्स बनते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन हमारे exam के अंदर फ्रेम होते हैं। अब हम बात करते हैं ATMOSPHERE के STRUCTURE की। अभी तक हमने क्या देखा, ATMOSPHERE का COMPOSITION कैसे हुआ, डस्ट पार्टिकल, वाटर वेपर और गैसेस, उनके सारा मिला के हमने ATMOSPHERE का COMPOSITION देख लिया। अब हम इस ATMOSPHERE के STRUCTURE की बात करते हैं कि ये जो ATMOSPHERE है, जो हमारी धरती है, इस धरती से लेकर के तो अंतरिक्ष तक जो हवा फैली हुई है उस हवा का STRUCTURE क्या है। जैसे कि हमने अर्थ के इंटीरियर का STRUCTURE देखा था, अब हम अर्थ के बाहर अर्थ के ATMOSPHERE के STRUCTURE को देखते हैं। तो अर्थ के ATMOSPHERE के बारे में बात करते हैं। The ATMOSPHERE consist of different layer with varying density and temperature. जो लेयर्स हैं जो आपको यहां पर दिखाई दे रही, troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere, ये सारी जो लेयर्स हैं, ये सारी लेयर अलग-अलग डेंसिटी और टेम्परेचर के अकॉर्डिंग बनी हुई है। The density is highest near the surface, मतलब ये वाला जो पॉइंट है इस पॉइंट पर डेंसिटी ज्यादा होगी, मतलब ट्रोपोस्फियर की डेंसिटी सबसे ज्यादा होगी। So the density of ATMOSPHERE is highest near the surface and decrease with increasing height, मतलब एक्सोस्फीयर तक जाते जाते ATMOSPHERE की डेंसिटी बहुत कम हो जाती है। सबसे ज्यादा डेंसिटी कहां होती है? ट्रोपोस्फियर, और सबसे कम डेंसिटी एक्सोस्फीयर तक होती है। इसके बाद the column of ATMOSPHERE is divided into five different layer. हम ATMOSPHERE की एक स्लाइस काटते हैं और उस कॉलम को देखते हैं तो वो पांच अलग-अलग लेयर्स के अंदर बांटा गया है, जिनकी बात हम अभी थोड़ी देर बात करेंगे। The height of ATMOSPHERE is estimated up to 29,000 kilometre. जो ATMOSPHERE है वो 29,000 किलोमीटर तक फैला हुआ है, बट जो सबसे ज्यादा इफेक्टिव ATMOSPHERE है, जो सबसे ज्यादा जरूरी है, वो सिर्फ और सिर्फ 97% का जो ATMOSPHERE है हमें 25 किलोमीटर तक देखने को मिलता है। 25 किलोमीटर तक की हाइट पर हमारे ATMOSPHERE के मेजर फिनोमिना हो जाते हैं। गैसेस का कॉन्सेंट्रेशन इस एरिया के अंदर बहुत ज्यादा होता है, वाटर वेपर का कॉन्सेंट्रेशन यहां पर बहुत ज्यादा होता है, डस्ट पार्टिकल का कॉन्सेंट्रेशन यहां पर ज्यादा होता है। अब एक एक लेयर की बात करते हैं ATMOSPHERE की। सबसे पहली लेयर ATMOSPHERE की है troposphere. Troposphere is the most important layer of our ATMOSPHERE because each and every weather phenomena of our ATMOSPHERE are occur on the troposphere. तो ट्रोपोस्फियर होती उसके बारे में देखते हैं। So it is the lower most layer of our ATMOSPHERE.
It is the lower most layer of our atmosphere. दिख रहा है सबसे नीचे वाली जो लेयर है वो क्या है? ट्रोपोस्फियर। तो troposphere is the lower most layer of our atmosphere. It is most important layer because all weather phenomena occur in this layer. जितने भी सारे वेदर फिनोमिना होते हैं और सब इसी के अंदर होते हैं, जैसे बारिश, फोग, थंडरस्टॉर्म, बादलों का गरजना, तो इस सारे के सारे जो एटमॉस्फेरिक फिनोमिना है वो ट्रोपोस्फियर के अंदर होते हैं। क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं, रेनफॉल, फोग, थंडरस्टॉर्म ये कहां पर होते हैं। Troposphere is a zone of mixing. Troposphere एक ऐसा जोन होता है जहां पर एयर की मिक्सिंग होती है। एयर की मिक्सिंग कैसे? जैसे जो अर्थ सरफेस है, अर्थ सरफेस पर जब सनलाइट गिरती है तो पार्टिकल गर्म हो जाते हैं और वो ऊपर की तरफ जाते हैं और बाकी के पार्टिकल से मिक्स होते हैं। तो एयर की जो मिक्सिंग है वो ट्रोपोस्फियर के अंदर होती है। तो troposphere is the zone where air mix, but the troposphere is the zone where the mixing stop. Troposphere वो एरिया होता है जिसके अंदर पार्टिकल्स एक दूसरे के साथ मिक्स होते हैं, बट ट्रोपोस्फियर की जो हाईएस्ट लिमिट है जिसे ट्रोपोपॉज कहते हैं, उस ट्रोपोपॉज को बोला ही जाता है कि it is the point where mixing stop. तो यहां तक जाते जाते पार्टिकल्स के अंदर जो भी मिक्सिंग होती है वो इस एरिया पर स्टॉप हो जाती है। तो नीचे वाला जो पार्ट है it is the part of और it is the zone of mixing. तो ट्रोपोपॉज या फिर troposphere is the zone of mixing and the highest point of troposphere, क्यों exam के अंदर पूछा हुआ है the highest point of troposphere tropopause, ये एक ऐसा एरिया होता है जहां पर मिक्सिंग बंद हो जाती है। The height of troposphere changes seasonally. Equator के पास ट्रोपोस्फियर, ट्रोपोस्फियर मतलब ATMOSPHERE नहीं, ट्रोपोस्फियर मतलब ATMOSPHERE की सबसे निचली लेयर जो सबसे नीचे है, तो उस लेयर की बात कर रहा हूं। तो the height of troposphere is more near equator and less near pole. क्यों? ट्रोपोस्फियर की जो हाइट है वो इक्वेटर पर कम होगी और इक्वेटर पर ज्यादा होगी और पोल पर कम होगी। इस हिसाब से हमारा ATMOSPHERE कुछ ऐसा बनना चाहिए। ATMOSPHERE की, ATMOSPHERE में ट्रोपोस्फियर की हाइट इक्वेटर पर बहुत ज्यादा है और पोल पर यह हाइट छोटी सी। इसका क्या कारण है? इसका जो सिंपल सा रीजन है वो ये है कि जो इक्वेटोरियल रीजन है, इस इक्वेटोरियल रीजन के अंदर सनलाइट डायरेक्टली गिरती है, तो डायरेक्टली सनलाइट गिरने के कारण यहां पर टेम्परेचर ज्यादा होता है। तो टेम्परेचर ज्यादा होता है तो पार्टिकल ऊपर की तरफ मूव करते। जब पार्टिकल गर्म होते तो गर्म होने के साथ साथ वो लाइटर हो जाते हैं। लाइटर पार्टिकल ATMOSPHERE में वर्टिकली जब अपवर्ड मूवमेंट करते हैं तो अपवर्ड मूवमेंट करने के साथ साथ ये इस लेयर को पुश करते हैं और पुश करने के बाद दूर कर देते हैं।
जो लेयर है ट्रोपोस्फियर, ATMOSPHERE की सबसे नीचे वाली लेयर, इस लेयर को पुश करते हैं और पुश करने के बाद इसे दूर कर देते हैं। कौन से पार्टिकल? एयर के पार्टिकल। और ये क्यों करते हैं? बिकॉज इस इक्वेटोरियल रीजन के अंदर सन की एनर्जी ज्यादा होती है, पार्टिकल गर्म होते हैं और तेजी से बाहर आते हैं, और बाहर की तरफ जाने के कारण ये इस लेयर को कर देते हैं पुश और बाहर ले आते हैं। वही पोलार रीजन के ऊपर सनलाइट कम होती है, सनलाइट कम होगी तो टेम्परेचर कम होगा, टेम्परेचर कम होगा इंसोलेशन कम होगी, इंसोलेशन कम होगी इवापोरेशन कम होगा, पार्टिकल गर्म नहीं होंगे, और पार्टिकल अगर गर्म नहीं होंगे तो पार्टिकल ऊपर ज्यादा नहीं उठेंगे, और जब पार्टिकल ऊपर की तरफ नहीं उठेंगे तो ये जो हाइट है, ये हाइट क्या रहेगी? ये हाइट कम रहेगी, और यहां पर इक्वेटोरियल रीजन पर यही हाइट ज्यादा रहेगी। ठीक है, तो it is more near equator and less near pole. इसके ऊपर वाला point, the temperature decrease with increasing height at 6.48 degree centigrade per 1000 metre. 1000 मीटर यानी 1 किलोमीटर की हाइट, ये पॉइंट याद रखना, ये पॉइंट डायरेक्टली बनता है यहां से क्वेश्चन हमारी exam के अंदर। सभी लोग अपना ध्यान दो। जब हम अर्थ सरफेस से ATMOSPHERE में ऊपर जाते हैं तो ATMOSPHERE में जैसे ही हम 1 किलोमीटर की हाइट गेन करते हैं, टेम्परेचर 6.48 डिग्री सेंटीग्रेड रिड्यूस हो जाता है। मतलब जैसे ही आप अगर अर्थ सरफेस पर टेम्परेचर अभी है 30 डिग्री और आप अर्थ सरफेस से ATMOSPHERE में 1 किलोमीटर ऊपर जाते हो तो आपका टेम्परेचर कितना हो जाएगा? 23.6। थोड़ा मैथमेटिक्स में दिक्कत है, आप समझ लेना, इतना ही कुछ होगा, क्योंकि छह, साढ़े छह डिग्री कम हो गया, 30 डिग्री पहले था। बस जैसे आप 1 किलोमीटर की हाइट और गेन करोगे, अगेन इसमें से 6.48 डिग्री माइनस हो जाएगा। तो क्या होता है, जो वाटर वेपर जो होती है वो वाटर वेपर धरती से जब उठती है तब उसका तापमान कितना होता है, 10 डिग्री 20 डिग्री, फिर वो धीरे धीरे ऊपर जाती है, तो ऊपर जाने पर साढ़े छह डिग्री 1 किलोमीटर में कम होता है। और जब साढ़े छह डिग्री कम होता होता जाता है तो एक टाइम आ जाता है जब 0 डिग्री हो जाता है। तो जैसे 0 डिग्री होगा क्या होगा, वाटर वेपर कन्वर्ट हो जाएगी आइस क्यूब में या फिर आइस में, जिसे हम कहते हैं बादल, और फिर आसमान के ऊपर बनेंगे बादल। समझ में आया कि अर्थ से जैसे ऊपर जाओगे 6.48 डिग्री, ये फैक्ट है, ये याद होना चाहिए कि अर्थ से जैसे हम ऊपर जाते हैं अर्थ का जो टेम्परेचर है ATMOSPHERE का वो 6.48 डिग्री सेंटीग्रेड, सेंटीग्रेड के साथ कम होता है, और इसे हम लेप्स रेट भी कहते हैं। लेप्स रेट, जो अर्थ का टेम्परेचर रिड्यूस हो रहा है, इस रिड्यूसिंग टेम्परेचर को हम लेप्स रेट भी कहते हैं। The height of troposphere changes seasonally, बिल्कुल सही बात है, जो हाइट है ट्रोपोस्फियर की वो सीजनली चेंज करती है। जब जून के टाइम पर सनलाइट डायरेक्टली ट्रॉपिकल रीजन की तरफ पड़ती है, यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की तरफ, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की हाइट बढ़ जाएगी। जब दिसंबर के टाइम पर जब सन की लाइट डायरेक्टली पड़ेगी कहां पर, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर, तब क्या होगा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर हाइट बढ़ जाएगी। और हाइट क्यों बढ़ रही है, जहां पर सनलाइट ज्यादा गिरती वहां के पार्टिकल ऊपर उठते हैं और इसे पुश करके दूर लेकर जाते हैं। Next point, next layer of the atmosphere is stratosphere. अच्छा, जो लास्ट लेयर थी वो कौन सी थी? ट्रोपोपोस, ट्रोपोस्फियर, और ट्रोपोस्फियर का हाईएस्ट पॉइंट है ट्रोपोपोस। अब ट्रोपोपोस के बाद अगली जो लेयर आती है ATMOSPHERE की, it is the stratosphere. Stratosphere is the second layer of the atmosphere. Troposphere के अंदर हमने क्या देखा था कि जैसे हम हाइट पर जाते ऊपर तो तापमान डिक्रीज होता था। अब यहां पर जैसे हम हाइट पर ऊपर जाएंगे इस स्ट्रेटोस्फियर के अंदर, वैसे ही वैसे टेम्परेचर इंक्रीज होगा। तो ट्रोपोस्फियर के अंदर हाइट पर जाने पर टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा था 6.48 डिग्री के साथ, वहीं स्ट्रेटोस्फियर के अंदर जैसे हम हाइट गेन करते टेम्परेचर इंक्रीज होता है। लिखा हुआ है here temperature increase with increasing height, no weather phenomena occur in this layer. इस लेयर के अंदर कोई भी वेदर फिनोमिना नहीं होते। जो वेदर फिनोमिना होते हैं वो सिर्फ ट्रोपोपोस के नीचे नीचे तक ही होते हैं। इसकी हाइट जो है 15 से 50 किलोमीटर की है। In lower atmosphere ozone layer is present. जो लोअर स्ट्रेटोस्फियर है, जो ATMOSPHERE की सेकेंड लेयर है, इस सेकेंड लेयर के अंदर यहां पर लोअर स्ट्रेटोस्फियर के अंदर ओजोन लेयर मिलती है, और ओजोन लेयर जो है वो हमें हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज से बचाती है। जो एरोप्लेन होते हैं जिसके अंदर आप लोग कई सारे बैठे होंगे, कई लोग आगे जाकर फ्यूचर में बैठोगे, जब आप ऑफिसर बन जाओगे तब बैठोगे, या फिर किसी जर्नी पर जाते हो तब बैठोगे, तो वो सारे जो एरोप्लेन्स होते हैं, जो फ्लाइट होती है, वो इसी स्ट्रेटोस्फियर के अंदर चलती है। लोअर स्ट्रेटोस्फियर के अंदर सारी फ्लाइट्स चलती है, ठीक है। तो ये एक और चीज इस बारे में याद रखना है। और लोअर स्ट्रेटोस्फियर के अंदर क्यों चलती है, ट्रोपोस्फियर के अंदर क्यों नहीं चलती है? ट्रोपोस्फियर के अंदर इसलिए नहीं चलती है क्योंकि ट्रोपोस्फियर के अंदर कई सारे वेदर फिनोमिना होते हैं, जैसे वहां पर विजिबिलिटी कम होती है वाटर वेपर के कारण, गैसेस के कारण वहां पर विजिबिलिटी कम होती है। बट जो स्ट्रेटोस्फियर होता है, स्ट्रेटोस्फियर के अंदर कुछ क्लाउड्स होते हैं, बहुत ज्यादा क्लाउड्स नहीं होते, थोड़े थोड़े क्लाउड्स होते हैं जो कि तेजी के कारण ट्रोपोपॉज को क्रॉस करके वाटर वेपर जब ऊपर आ जाती है तो छोटे छोटे क्लाउड्स बनते हैं यहाँ पर, बट यहाँ पर विजिबिलिटी बहुत ज्यादा होती है, इसलिए स्ट्रेटोस्फियर के अंदर प्लेन्स चलते हैं। स्ट्रेटोस्फियर के अंदर जो क्लाउड्स देखने को मिलते हैं उन क्लाउड्स को बोला जाता है सिरस क्लाउड या फिर मदर ऑफ पर्ल क्लाउड। जो पर्ल क्लाउड होते हैं ये कभी नहीं बरसते। आप इंटरनेट पर सर्च कीजिएगा मदर ऑफ पर्ल क्लाउड क्या होते हैं। मदर ऑफ पर्ल क्लाउड जो होते हैं वो ATMOSPHERE के अपर एरिया में होते हैं, ट्रोपोस्फियर के भी ऊपर, ट्रोपोस्फियर के ऊपर स्ट्रेटोस्फियर के अंदर होते हैं, जो कभी बारिश नहीं कराते, जो सिर्फ चमकते हैं, तो उनको हम मदर ऑफ पर्ल क्लाउड कहते हैं, जो स्ट्रेटोस्फियर के अंदर होते हैं। ये थी स्ट्रेटोस्फियर की कैरेक्टरिस्टिक।
इसके बाद अगला आता है mesosphere. Mesosphere is a transitional layer between the stratosphere and thermosphere. जो ATMOSPHERE था, इस ATMOSPHERE की पहली लेयर ट्रोपोस्फियर, दूसरी लेयर स्ट्रेटोस्फियर, तीसरी लेयर मेसोस्फीयर और चौथी लेयर थर्मोस्फीयर। तो थर्मोस्फीयर और स्ट्रेटोस्फियर के बीच की जो लेयर है वो लेयर है आपकी mesosphere. Mesosphere is a transitional layer between stratosphere and thermosphere. इसकी जो हाइट है, हाइट होती है 50 से 80 किलोमीटर की। इसके अंदर हमें बर्निंग मेटेरोइड्स देखने को मिलते हैं। बर्निंग मेटेरोइड्स मतलब वो टूटते हुए तारे जिन्हें हम शूटिंग स्टार भी बोलते हैं, जिन्हें देखकर हम हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं कि हमें ये मिल जाए, हमें वो मिल जाए, वो तो अब इस बार तो दिख जानी ही चाहिए। इस टाइप से जो चीजें हम मांगते हैं वो इन्हीं शूटिंग स्टार के थ्रू ही मांगते हैं, जो कि हमें मेसोस्फीयर के अंदर देखने को मिलते हैं। मेसोस्फीयर का जो हाईएस्ट पॉइंट है, उस हाईएस्ट पॉइंट को मेसोस्फीयर के हम बोलते हैं मेसोपोस। मेसोपोस के अंदर एक और बात याद रखना है, यहां पर ट्रोपोस्फियर के अंदर जब हम ऊपर गए थे तो टेम्परेचर डिक्रीज हुआ था, स्ट्रेटोस्फियर के अंदर जब हम ऊपर गए थे तो टेम्परेचर इंक्रीज हुआ था, मेसोस्फीयर के अंदर अब अगेन टेम्परेचर डिक्रीज होगा। तो मेसोस्फीयर जो होता है वहां पर अगेन टेम्परेचर डिक्रीज होने लगता है। तो टेम्परेचर डिक्रीज हो जाने के कारण जो मेसोस्फीयर की हाईएस्ट लिमिट होती है, जिसे हम मेसोपोज भी बोलते हैं, ये हमारे इंटायर ATMOSPHERE का कोल्डेस्ट पॉइंट होता है, मतलब सबसे ठंडा पॉइंट। इस कोल्डेस्ट पॉइंट को हम माइनस नाइंटी डिग्री टेम्परेचर के साथ इंडिकेट करते हैं। यहां का टेम्परेचर माइनस नाइंटी डिग्री होता है। किसका? मेसोपोज का। Mesopause is the highest limit of our mesosphere. Mesopause के बाद हम अगले बात करते हैं थर्मोस्फीयर के बारे में। थर्मोस्फीयर जो होता है ये मेसोस्फीयर के नॉर्थ और ऊपर होता है। सो थर्मोस्फीयर के अंदर क्या होता है? Temperature increase with increasing height. अब क्या हो रहा है, आप इतनी देर से सभी लोग कंफ्यूज हो रहे हो शायद, बट कंफ्यूज नहीं होना है। एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, पहली लेयर के अंदर टेम्परेचर कम होगा, दूसरी लेयर के अंदर टेम्परेचर ज्यादा होगा, तीसरी लेयर के अंदर टेम्परेचर कम होगा, फिर चौथी लेयर से टेम्परेचर जो बढ़ेगा वो सूर्य देव तक बढ़ेगा। इसके बारे में मैं एक ग्राफ बनाऊंगा आपको, जो इन सारी लेयर्स को कंप्लीट करने के बाद बताऊंगा। वीडियो के अंत तक बने रहिए, आपको क्लियरली समझ में आएगा कि क्यों और क्या होता है टेम्परेचर का। तो temperature increase with increasing height in thermosphere. Here the density of atmosphere is very low. जितनी डेंसिटी ट्रोपोस्फियर के अंदर थी उतनी डेंसिटी थर्मोस्फीयर के अंदर नहीं होगी, यहां पर डेंसिटी कम होगी। थर्मोस्फीयर जो होता है उसे हम दो लेयर में डिवाइड करते हैं, एक आइनोस्फीयर और दूसरी एक्सोस्फीयर। आइनोस्फीयर और एक्सोस्फीयर के बारे में बात करते हैं, ये सब लेयर है। पहले बात करते हैं आइनोस्फीयर की। आइनोस्फीयर की जो हाइट है वो 80 किलोमीटर से 640 किलोमीटर तक होती है, 80 टू 640 किलोमीटर। इसके अंदर कई सारी आयोनिक लेयर्स होती है, जिसे डी लेयर, ई लेयर, एफ लेयर और जी लेयर कहा जाता है। उसी के बाद ये लेयर्स जो होती है इनके अंदर कई सारे चार्ज पार्टिकल्स होते हैं और ये चार्ज पार्टिकल हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और यहाँ का टेम्परेचर बढ़ा देते हैं। हमारे जो रेडियोस होते हैं वो रेडियोस इन्हीं आयोनोस्फीयर के कारण चलते हैं। आपने एक चीज ऑब्जर्व की होगी, वो चीज, वो पॉइंट ये है कि दिन में जो रेडियो वेव्स होती हैं, जो रेडियो होते हैं, जो एफएम जो होते हैं, वो कम चलते हैं, उनके अंदर नॉइस होती है, आवाज कटने लगती है। वही जब अगर आप रात में कभी रेडियो सुनना 12 बजे 1 बजे पर, वो क्लियरली चलेगा। ऐसा क्यों होता है, कभी आपने सोचा? इसका कारण यह है कि जो हमारे अर्थ के ATMOSPHERE में जो आयनोस्फीयर है, इस आयनोस्फीयर के अंदर कई सारे आयंस हैं। जब सन की रेस इन आयंस के ऊपर गिरती है, जब सन की रेस इस आयनोस्फीयर के अंदर कई सारे आयंस है और इन आयंस के ऊपर जब सन की रेस गिरती है तो सन की रेस गिरने के कारण ये आयंस बाकी के सारे पार्टिकल की तरह दूर दूर हो जाते हैं। आप सभी लोगों को पता है सन के कारण पार्टिकल दूर दूर चले जाते हैं, तो ये आयंस दूर दूर चले जाते हैं ड्यूरिंग द सन, सन, सनशाइन या फिर ड्यूरिंग द डे टाइम। तो जब हम, हमारा जो रेडियो स्टेशन होता है इन पार्टिकल को जब सिग्नल देता है तो इन पार्टिकल में गैप हो जाने के कारण वो सिग्नल स्पेस में निकल जाता है और वो लौट कर आपके रेडियो तक नहीं आ पाता। तो इसलिए दिन में रेडियो सही से नहीं सुनाई देते। वहीं रात में क्या होता है, पार्टिकल्स बहुत पास पास आ जाते हैं और जब पार्टिकल्स बिल्कुल पास पास आ जाएंगे और जब रेडियो स्टेशन इनको सिग्नल देगा तो फटाक से ये रिफ्लेक्ट बैक करके अर्थ पर भेजेंगे। इसीलिए रात में बातें अच्छी होती है, रात में रेडियो अच्छी से सुनाई देता। वहीं डे टाइम के अंदर जो रेडियो होता है वो कंपेरेटिवली उसकी फ्रीक्वेंसी लो हो जाती है क्योंकि पार्टिकल्स दिन में दूर दूर चले जाते हैं। तो इसी आयनोस्फीयर के अंदर टेम्परेचर इंक्रीज होता है हाइट के इंक्रीज हो जाने के कारण, आयंस के कारण। इसके बाद अगली लेयर आती है एक्सोस्फीयर, और exosphere is the upper most layer of our atmosphere. हमारे ATMOSPHERE की जो सबसे ऊंची लेयर है, उस ऊंची लेयर जो कि थर्मोस्फीयर का पार्ट है, उसे हम एक्सोस्फीयर कहते हैं। अब एक्सोस्फीयर के पढ़ने के साथ साथ यहां पर हम एक छोटा ग्राफ देखते हैं, जो ग्राफ आपको याद होना जरूरी चाहिए। यह है हमारे अर्थ के ATMOSPHERE की एक स्लाइस जिसकी सबसे लोअर मोस्ट लेयर है ट्रोपोस्फियर, दूसरी लेयर स्ट्रेटोस्फीयर, तीसरी लेयर मेसोस्फीयर और चौथी लेयर थर्मोस्फीयर, जो दो पार्ट में टूट जाती है, एक्सोस एंड आयनोस। तो ये लेयर्स हमारे ATMOSPHERE की है। अब जब हम अर्थ सरफेस से ATMOSPHERE के ऊपर जाते हैं, यहां पर है जीरो डिग्री टेम्परेचर, अर्थ सरफेस पर जीरो तो नहीं है, ट्वेंटी डिग्री टेम्परेचर हमने माना। तो ट्वेंटी डिग्री टेम्परेचर के साथ जब हम ATMOSPHERE में ऊपर जाते हैं तो ट्रोपोस्फियर में हमने क्या देखा था, टेम्परेचर डिक्रीज होता है। हमने नॉर्मल लैप्स रेट की बात की थी कि टेम्परेचर ऊपर जाने पर टेम्परेचर क्या होगा, डिक्रीज होगा विथ six point four eight degree centigrade. इसी ट्रोपोस्फियर के अंदर सारे फिनोमिना होते, सारी climatology हम इसी के अंदर पढ़ेंगे, तो इसलिए हमें ट्रोपोस्फियर का टेम्परेचर याद होना बहुत जरूरी है। तो ट्रोपोस्फियर के अंदर with increasing height temperature decrease होता है विथ six point four eight degree centigrade पर वन थाउजेंड मीटर। तो इस एरिया के अंदर जो टेम्परेचर डिक्रीज होता है उसे हम नॉर्मल लैप्स रेट भी कहते हैं। फिर इसके बाद जैसे हम स्ट्रेटोस्फियर के अंदर जाते हैं, अगेन टेम्परेचर इंक्रीज होने लगता है। क्यों इंक्रीज होने लगता है? क्योंकि यहां पर है ओजोन लेयर, और ओजोन लेयर पर जब अल्ट्रावायलेट रेस की बम्बार्डिंग होती है, बॉम्बार्डिंग होती है, तो यहां का तापमान बढ़ने लगता है। तो स्ट्रेटोस्फियर में अगेन टेम्परेचर इंक्रीज होगा। फिर इसके बाद मेसोस्फीयर के अंदर जाएंगे तो मेसोस्फीयर में टेम्परेचर डिक्रीज होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर ओजोन नहीं है, कोई बॉम्बार्डिंग नहीं हो रही है, तो टेम्परेचर अगेन डिक्रीज हो रहा। फिर उसके बाद जब हम जो अर्थ का ATMOSPHERE की सबसे आउटर लेयर है थर्मोस्फीयर, जब उसके अंदर जाएंगे तो यहां पर क्या आयन पार्टिकल्स है, तो टेम्परेचर इंक्रीज होगा शार्पली। और ये कहां तक इंक्रीज होगा? जब तक ये सूर्य देवता तक नहीं पहुंच जाता, सन तक नहीं पहुंच जाता। तो ट्रोपोस्फियर के अंदर टेम्परेचर डिक्रीज हुआ, स्ट्रेटोस्फियर के अंदर टेम्परेचर इंक्रीज हुआ, मेसोस्फीयर के अंदर टेम्परेचर डिक्रीज हुआ एंड थर्मोस्फीयर के अंदर टेम्परेचर इंक्रीज हुआ। तो ये हमारे ATMOSPHERE का टेम्परेचर के बेसिस पर एक STRUCTURE था। लेयर्स देख ली हमने ATMOSPHERE की, ATMOSPHERE का STRUCTURE देख लिया। अब हम यहां पर दो एक दो इंपॉर्टेंट फिनोमिना की बात करते हैं जिनको हम अरोरास भी बोलते हैं। ऑरोरास, ऑरोरास जो होते हैं ये हमारे नॉर्थ पोल और साउथ पोल पर हमें दिखाई देते हैं, या फिर जो नॉर्दर्न हाई लेटीट्यूड और सदर्न हाई लेटीट्यूड पर हमें ऑरोरास दिखाई देते हैं। इस टाइप के ब्यूटीफुल लैंडफॉर्म होते हैं, ब्यूटीफुल फिनोमिना होता है जो कि ATMOSPHERE के अंदर हमें देखने को मिलता है। स्काई जो होता है इस तरीके से अपीयर हो जाता है। आप भी कभी आपको मौका मिले तो डेनमार्क, फिनलैंड, इस टाइप की कई स्कैंडिनेवियन कंट्रीज के अंदर ये अरोरास हमें देखने को मिलते हैं। जो अरोरास नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होते हैं उनको हम ऑरोरास बोरियोलिस बोलते हैं, और जो ऑरोरा सदर्न हेमिस्फीयर में होते हैं हम उन्हें ऑरोरास ऑस्ट्रियोलिस भी कहते हैं। तो अरोरास बोरियोलिस, अरोरास ऑस्ट्रियोलिस क्या होते हैं, कैसे बनते हैं, उस बारे में बात करते हैं। ये इस, इन चीजों के ऊपर क्वेश्चन बन सकता है, याद रखना। सदर्न हेमिस्फीयर में जो अरोरास होंगे उन्हें हम बोलेंगे अरोरास ऑस्ट्रियोलिस, और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो ऑरोरास बनोगे उन ऑरोरास को हम बोलेंगे अरोरास बोरियोलिस। अरोरास कैसे बनते हैं? ये है सन। सन से सोलर स्टॉर्म्स आते हैं हमारी अर्थ की तरफ, जो हाइड्रोजन हीलियम में कन्वर्ट हो जाता है और एम्पल अमाउंट में जो एनर्जी रिलीज होती है उस एनर्जी से निकले हुए स्टॉर्म्स तेजी से धरती की तरफ आते हैं। और जब ये स्टॉर्म्स धरती की तरफ आते हैं, ATMOSPHERE तरफ आते हैं, तो क्या होता है, हमारी अर्थ के इंटीरियर से एक मैग्नेटिक फील्ड निकलती है, एक चुंबकीय बल निकलता है। वो मैग्नेटिक फील्ड ने हमारी अर्थ को कवर करके रखा हुआ है। एक मैग्नेटिक शील्ड है जो शील्ड हमें इन सोलर स्टॉर्म से प्रोटेक्ट करती है। ये सोलर स्टॉर्म्स अगर यदि मैग्नेटिक फील्ड ना हो और धरती तक पहुंच जाए तो ये पूरी अर्थ को एक झटके में तोड़ देंगे। तो इन्हीं सोलर स्टॉर्म से हमें क्या बचाता है? हमारी अर्थ का मैग्नेटोस्फीयर। जो मैग्नेटोस्फीयर है इन सोलर स्टॉर्म्स को तोड़ देता है। तो इन सोलर स्टॉर्म्स को तोड़ तो देता है, इनको खत्म तो कर देता है, बट खत्म करने के साथ साथ हमें कई प्यारे प्यारे स्ट्रक्चर भी दिखाता है ATMOSPHERE के अंदर। ब्यूटीफुल एनिमेट, एनिमेशन देखने को मिलते हैं इस टाइप के। ये लैंडफॉर्म, ये जो एनिमेशन है स्काई के अंदर हमें देखने को मिलता है। किन के कारण? मैग्नेटिक फील्ड के कारण। तो धरती ने हमें जीवन देने के साथ साथ एक मैग्नेटिक फील्ड भी दी है, जिस मैग्नेटिक फील्ड से जब सन से कुछ स्टॉर्म्स आते वो उन स्टॉर्म से हमें रोक लेती है और हमें बचाने के साथ साथ इतने प्यारे प्यारे दृश्य भी दिखाती है। ये थे ऑरोरास। अब हम बात करते हैं कुछ क्वेश्चंस की। अभी तक हमने हमारे टॉपिक में देख लिया ATMOSPHERE का COMPOSITION, ATMOSPHERE का STRUCTURE, ATMOSPHERE के COMPOSITION को भी जान लिया तीन चीजों से, गैसेस, डस्ट पार्टिकल और वाटर वेपर, और ATMOSPHERE की लेयर्स भी देख ली। अब हम कुछ क्वेश्चंस करते हैं। ये क्वेश्चन जो है ये प्रीवियस ईयर के exam के अंदर आप में पूछे गए NDA के अंदर। तो पहला क्वेश्चन है, in the term GIS, G stand, जो जीआईएस होता है उसमें जी क्या स्टैंड करता है? ये एक फैक्ट है जो आपको याद होना चाहिए। क्या ये ग्लोबल है, जियोग्राफिक है, गुडनेस है या फिर जियोलॉजिकल है? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में हमेशा की तरह करके दोगे कि ये क्या है। Next, latitude of a place is indication of its temperature. किसी भी जगह की जो लेटीट्यूड होती है उस जगह के टेम्परेचर को बताती है कि यहां पर कितना टेम्परेचर होगा। तो जो भी लेटीट्यूड्स होती है, जैसे लो लेटीट्यूड है तो वहां पर टेम्परेचर ज्यादा कम ज्यादा होगा, वो वही हाई लेटीट्यूड पोलर रीजन है वहां पर टेम्परेचर कम होगा। तो latitude indicate the temperature. Troposphere is the hottest part of ATMOSPHERE because troposphere ATMOSPHERE का ATMOSPHERE जो लोअर ATMOSPHERE है उसका हॉटेस्ट पार्ट होता है। क्यों? क्योंकि it is heated by the earth surface.
जो ट्रोपोस्फियर है हमारे लोअर ATMOSPHERE का हॉटेस्ट पार्ट होता है। सारे जो वेदर फिनोमिना है वो सारे के सारे ट्रोपोस्फियर के अंदर होते हैं। वो क्यों होते हैं? क्योंकि धरती का जो ATMOSPHERE है वो नीचे से गर्म होना स्टार्ट होता है अलग-अलग चीजों के कारण, कंडक्शन, कॉन्वेक्शन एंड रेडिएशन, इन तीनों चीजों के कारण। ये क्या होती है हम अगले चैप्टर में देखेंगे। अर्थ का ATMOSPHERE नीचे से गर्म होता है, इसलिए जो अर्थ का ATMOSPHERE, जो ट्रोपोस्फियर है वो हॉटेस्ट होता है, उसका कारण ये है। Next, the layer of ATMOSPHERE which provide ideal condition for flying of aeroplane. Aeroplane जो होते हैं वो किस लेयर के अंदर सबसे अच्छी से फ्लाई करते हैं, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया है। Next, what are the two types of surface earthquake wave? Earthquake जो की जो वेव्स होती है जो सरफेस पर आती है वो कौन-कौन सी दो अर्थक्वेक वेव्स है? अगेन आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करना है। पुराने Lecture में हमने देखा था कि कौन सी बॉडी वेव होती है, कौन सी सरफेस वेव होती है। तो सरफेस वेव में भी दो वेव्स होती है, उन दो वेव्स के नाम आपको बताना है। Next, Phobos and Deimos are two satellite of which planet? किस प्लैनेट के ये दो मून हैं, फोमोस और डीमोस? जुपिटर, मार्स, अर्थ या फिर Venus. Where does most of weather phenomena takes place? किसके अंदर सबसे ज्यादा वेदर फिनोमिना होते हैं? आयनोस्फीयर, ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर या फिर thermosphere. Which among the following countries lie at the junction of three continent? Asia, Africa और यूरोप के जंक्शन पर कौन सी कंट्री है? So that country is your Turkey. Turkey जो है वो तीनों कॉन्टिनेंट्स के जंक्शन पर बसी हुई है। Which of the following country has got its map on its flag? ऐसा कौन सा देश है जिस देश के झंडे पर उस देश का नक्शा है? वो देश है साइप्रस। साइप्रस का जो फ्लैग है उस फ्लैग को आप सर्च करना इंटरनेट पर, आपको पता चलेगा कि साइप्रस का जो फ्लैग है उस फ्लैग के ऊपर ही उसका मैप भी है। Next question, the earth axis is tilted at which angle? किस एंगल पर अर्थ जो है वो टिल्टेड है? So it is tilted at 23 and half degree. Earth जो है वो एकदम उसका नॉर्थ पोल नॉर्थ और साउथ में ना होते हुए वो टिल्टेड है। कितने एंगल पर? 23 एंड हाफ डिग्री के एंगल पर। Madagascar is the only home of many species of, किसकी स्पीसीज मेडागास्कर के अंदर सबसे ज्यादा मिलती है? कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी को देखिएगा एक बार और आपको पता चलेगा मेडागास्कर के अंदर एक ऐसा जानवर था जो कि हमको वेस्टर्न घाट के अंदर भी मिला। उसका नाम आपको यहां पर इन चार ऑप्शन में से एक है जिसे आपको करना है। Next, limnology is the scientific study of lake and pond. Lake and pond की साइंटिफिक स्टडी को हम लिम्नोलॉजी भी कहते हैं।
When the earth is maximum distance distance from the sun, जब अर्थ और सन के बीच में एक इलिप्टिकल पाथ होता है, यह है सन, यह है अर्थ। एक बार होती है जब अर्थ सन के बिल्कुल नजदीक होती है और एक बार होता है जब अर्थ सन से बहुत ज्यादा दूर होती है। तो हमें बताना है कि अर्थ और सन के बीच में जब मैक्सिमम डिस्टेंस होती है उसे हम क्या बोलते हैं। तो जब अर्थ और सन के बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस होती है उसे हम पेरीहेलियन बोलते हैं। पेरीहेलियन मतलब दूर, और सॉरी जब जो मैक्सिमम डिस्टेंस होती है उसे हम एपहेलियन बोलते हैं। एपहेलियन मतलब दूर, और perihelion, peri, P for peri, P for पास, तो पास जब रहेगी अर्थ सन के उस कंडीशन को हम पेरीहेलियन बोलेंगे, और जब अर्थ सन से मैक्सिमम डिस्टेंस पर रहेगी उस कंडीशन को हम एपहेलियन बोलेंगे। तो यहां पर जो हमारा आंसर होगा वो होगा एपहेलियन। इसके बाद next, the mount, the mount of volcano is known as, mount नहीं ये माउथ है, इसे करेक्ट कीजिएगा। The mouth of volcano is known as crater. जो वोल्केनो का माउथ होता है जहां से वोल्केनिक पार्टिकल्स निकल के बाहर आते हैं उस एरिया को हम क्रेटर कहते हैं। Next, a narrow strip of land connecting two large landmass is known as, एक लैंडमास है जिसे हम बोलते हैं नॉर्थ अमेरिका और एक लैंडमास है जिसे हम बोलते हैं साउथ अमेरिका। अब नॉर्थ अमेरिका एक लार्ज लैंडमास है, साउथ अमेरिका एक लार्ज लैंडमास है। इन दोनों लार्ज लैंडमास को एक नेरो लैंडमास, जो नेरो लैंडमास है जो इनको दोनों को ज्वाइन कर रहा है, जो स्ट्रीप है लैंड की जो इनको कनेक्ट कर रही, उसे क्या बोलेंगे? तो एक ऐसा नेरो लैंडमास जो दो लार्ज लैंडमास को आपस में जोड़ता है उसे हम बोलते हैं एस्थेमस। याद रखना इसे। Next, World Environment Day is celebrated on which year? आपकी exam के अंदर पूछा गया है, इसका आंसर आप खुद कमेंट बॉक्स में करके बताइएगा कि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है। इसके बाद limestone is example of sedimentary rock. Sedimentary rock के अंदर हमने कई सारे देखे थे, लाइमस्टोन, सैंडस्टोन, तो उनमें से लाइमस्टोन किसका पार्ट है? सेडिमेंट्री रॉक का। Africa highest peak Mount Kilimanjaro. कल मेरा क्वेश्चन था कि अफ्रीका की हाईएस्ट पीक क्या है, तो highest peak of Africa is Mount Kilimanjaro. अब आपको यह बताना माउंट किलिमंजारो अफ्रीका के कौन से देश के अंदर है। Next question, deepest lake of the world. World का सबसे डीपेस्ट लेक कौन सा है? कुछ लेक जो है वर्ल्ड के सबसे ज्यादा बड़े हैं, कुछ लेक जो है वर्ल्ड के सबसे ज्यादा खारे हैं, एक लेक है जो वर्ल्ड का डीपेस्ट लेक है। तो इन ऑप्शन के अंदर बताना है कि डीपेस्ट लेक वर्ल्ड का कौन सा है। Tsunami are mainly produce due to, कल हमने देखा था सुनामी किस कारण से आती है, टेम्परेचर के कारण आती है, सबमरीन अर्थक्वेक के कारण आती है, सी पोल्यूशन के कारण आती है, या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में करना है।
नेक्स्ट, अगर ग्रीनविच मेरिडियन पर सात बज रहे हैं तो 30 डिग्री ईस्ट में क्या टाइम होगा? इसको जानने से पहले हमें टाइम जोन जानना होगा। तो टाइम जोन में हम देखते हैं, ये है हमारी अर्थ और अर्थ में ये है जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड और इस जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड को हम बोलते हैं ग्रीनविच मेरिडियन। सनराइज होता है ईस्ट से और सनसेट होता है वेस्ट में। अर्थ के ऊपर टोटल कितनी लॉन्गिट्यूड से? 360 डिग्री। अर्थ जब अपनी एक्सिस पर रोटेट करती है तो उस रोटेशन के दौरान, उन 24 घंटों के दौरान अर्थ इन 360 डिग्री को कवर कर लेती है। तो यहां पर हमें सबसे पहले यह निकालना होगा कि अर्थ एक घंटे में कितने डिग्री आगे घूमती है। अर्थ जो है वो किस वेस्ट टू ईस्ट घूमती है। देखा था हमने जब हमने प्लैनेट्स की बात की थी, तो अर्थ वेस्ट से ईस्ट की तरफ घूमेगी तो ईस्ट वाला पार्ट सबसे पहले सन को फेस करेगा, तो सबसे पहले सनराइज होगा ईस्ट में। ईस्ट यानी Japan, the country of sunrise, यहां पर सनराइज होगा। फिर सनरेज आगे बढ़ेगी, आगे बढ़ेगी और कहां तक पहुंचेगी? जीरो डिग्री मेरिडियन पर। अब ईस्टर्न साइड कितनी लॉन्गिट्यूड से टोटल 180 डिग्री और वेस्टर्न साइड 180 डिग्री, टोटल 360 डिग्री। तो 360 डिग्री जब अर्थ एक दिन में रोटेट करती है तो एक घंटे में अर्थ कितना रोटेट करेगी? तो 360 डिग्री डिवाइडेड बाय 24, आंसर आ जाएगा हमारा 15 डिग्री। मतलब अर्थ एक घंटे में 15 डिग्री आगे बढ़ेगी। और इस तरफ टाइम होगा हमेशा प्लस में, क्योंकि सनराइज इधर पहले हुआ, फिर सनराइज इधर होगा, तो इधर होगा टाइम माइनस में। तो जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन के ईस्टर्न का जो पार्ट है वहां पर टाइम अहेड रहेगा, आगे रहेगा, और जीरो डिग्री के वेस्ट का जो टाइम है वहां पर टाइम पीछे रहेगा। तो हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है कि अगर ग्रीनविच मेरिडियन पर सात बज रहे हैं तो 30 डिग्री ईस्ट में कितना टाइम होगा। ग्रीनविच मेरिडियन यानी जीरो डिग्री, अब 30 डिग्री में निकाल लेते हैं, 30 डिग्री में कितने आवर्स होते, एक घंटे में अर्थ कितना आगे बढ़ती है 15 डिग्री, तो दो घंटे में कितना होगा 30 डिग्री। तो पहले तो हमें पता चल गया दो घंटे। अब हमें कहां का निकालना है, ईस्ट का। तो यानी जीरो डिग्री से 30 डिग्री ईस्ट की अगर हम बात करेंगे इस एरिया पर, तो यहां पर अगर सात बजे है तो यहां कितने बजे होंगे। पहली बात तो यहां का टाइम प्लस होगा, ठीक है, तो सात से दो घंटे प्लस हो जाएंगे, क्योंकि 15 डिग्री का एक घंटा और अगेन 15 डिग्री का एक घंटा, तो 15 1 एंड 15 2, दो घंटे जो टाइम होगा ग्रीनविच मेरिडियन से आगे होगा। तो ग्रीनविच मेरिडियन पर कितने बजे थे, सात बजे थे, सेवन पीएम थे, तो यहां पर कितने होंगे, Nine P M. Nine P M will be your answer. बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, थोड़ा सा मैथमेटिक्स है यहाँ पर। हमको ये देखना है टोटल कितने डिग्री था जिसके अंदर अर्थ अपना 24 घंटे कवर करती है। फिर हमें एक घंटे के अंदर कितने डिग्री कवर करती है, दैट इज 15 डिग्री। हमें दो घंटे का निकालना था, वो भी ईस्टर्न साइड का। तो जब ईस्टर्न साइड का टाइम निकालते तो टाइम एड हो जाता है। वहीं अगर यदि मैं एक और क्वेश्चन, अगर यदि मैं 30 डिग्री वेस्ट की बात करता तो क्या होता है, दो घंटे टाइम माइनस हो जाता। तो सात में से दो घटाते हम तो इसका टाइम होता फिर पांच, अगर मैं वेस्ट की बात करता। बट मैंने ईस्टर्न साइड की बात की, ईस्टर्न साइड में टाइम एड हुआ और वेस्टर्न साइड में टाइम रिड्यूस हो जाता। तो ये था टाइम जोन। इससे रिलेटेड हम और भी क्वेश्चंस करेंगे आगे। इसी के साथ साथ आज की जो हमारी प्रेजेंटेशन है वो होती है कंप्लीट। बहुत सारी चीजें हमने देखी, कई सारे क्वेश्चंस लगाए। आप इन सारे क्वेश्चंस को पढ़ना, कमेंट बॉक्स में आंसर करना, सही आंसर ढूंढना या फिर कमेंट करना जहां पर आपको आंसर समझ में नहीं आए। कल मैं क्लास के अंदर बाकी के क्वेश्चंस का आंसर आप लोगों को बताऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद।